तो कल जी हाँ भारतीय बाजारों में थोड़ी गिरावट ज़रूर थी, पर आज हम वैसा नहीं उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि जो ओवरनाइट जो संकेत मिले हैं ग्लोबल market से वो पॉजिटिव देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ अगर हम देखें तो जिस तरीके से एफआईएस कैश market में खरीदारी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो भी थोड़ा सा भरोसा ज़रूर दिखा रहे हैं। पर इस बीच आज से जो बड़े नतीजे हैं उनका आगाज हो जाएगा। टीसीएस के नतीजे आएंगे आज बाजार बंद होने के बाद, तो उन पे रहेगी नज़र और ढेर सारे अन्य क्यूज हैं जहां पे हमें चर्चा करनी है। नमस्कार, मैं हूं सृष्टि शर्मा और मेरे साथ मेरे सहयोगी अभिषेक और साथ ही डिम्पी भी जुड़ चुके हैं और साथ ही साथ आ, हम अगले ढाई घंटे आपके साथ बने रहेंगे और तमाम stocks और सेक्टर्स पर क्या होनी चाहिए आपकी रणनीति, इस पे चर्चा करेंगे। आपको बताएंगे कि खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं, ब्रोकरेजेस की रिपोर्ट कहाँ आई है और साथ ही हमारे तमाम एक्सपर्ट्स जल्द ही हमारे साथ जुड़ेंगे। पर आगे बढ़ने से पहले आपके सामने रख देते हैं वो चार बड़े ट्रिगर्स जो कि आज बाजार की चाल को तय करेंगे। तो जैसा कि ग्लोबल market की बात हम कर रहे थे तो नैस्डैक और एस एंड पी एक बार फिर से नए शिखर पर आते हुए ये जो चाल है उनकी लगातार पॉजिटिव ही होते हुए हम देख रहे हैं। और ऐसे ही कुछ क्यूज जो हैं वो गिफ्ट Nifty भी ले रहा है जो कि 24,400 के पास की ओपनिंग के संकेत हैं वहां से। इसके अलावा फोकस में आज IT share रहेंगे क्योंकि बाजार बंद होने के बाद टीसीएस के नतीजे हैं, कल आएंगे और भी IT दिग्गजों के नतीजे। और साथ ही और stocks की बात करें तो रेमंड आज फोकस में रहेगा क्योंकि रेमंड के डीमर्जर की आज एक्स डेट है। और साथ ही ग्लेनमार्क लाइफ साइंसेस पर भी नजर रखिए क्योंकि प्रमोटर ग्लेनमार्क फार्मा जो है यहाँ पे ओएफएस के जरिए अपना हिस्सा और भी बेच रहे हैं। पर yes bank ये काउंटर भी आज आपको फोकस में रखना है। क्या कुछ एक्शन आज हम होते हुए देख सकते हैं क्योंकि कुछ दिनों से yes bank में स्टेक सेल की जो खबरें चल रही हैं उसमें अब बताया जा रहा है कि मिडिल ईस्ट और जापान के बैंक को बैंक जो है इसमें हिस्सा ले सकते हैं। तो काफी interesting news flow Yes Bank के लिए, तो इस पे भी आज हम चर्चा जरूर करेंगे कि क्या होनी चाहिए यहाँ पर रणनीति। पर चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ग्लोबल बाजारों की बात कर लेते हैं कि क्या कुछ संकेत वहां से मिल रहे हैं। अभिषेक, वेरी गुड मॉर्निंग, क्योंकि आज गुड मॉर्निंग शायद हम भारतीय बाजारों की फिर से देखें क्योंकि ग्लोबल market के संकेत अच्छे हैं। विस्तार में बताइए अभिषेक, ओवरनाइट क्या कुछ देखने को मिला ग्लोबल market में और साथ ही कमोडिटीज में क्या एक्शन रहा?
सृष्टि गुड मॉर्निंग। अगर ग्लोबल बाजारों की बात करें तो देखिए संकेत ठीक ठाक हैं, चाहे आप अमेरिका से देखें या फिर एशिया से देखें या फिर गिफ्ट Nifty से, सारे के सारे आपको हरियाली वाले ही संकेत देते हुए दिखेंगे। Dow Jones, Nasdaq, S and P 500 कल के सत्र में हमने देखा कि एक परसेंट से ज्यादा की तेजी पर तीनों के तीनों इंडेक्स बंद हुए हैं। और अच्छी चीज ये रही कि जो रिकॉर्ड ऊंचाई बन रहे हैं उसका सिलसिला अभी भी जारी है। एस एन पी 500 है या फिर नैस्डैक रिकॉर्ड स्तर पर बंद हुए हैं। और डाउ जोन्स में 400 अंकों से ज्यादा की तेजी रही। और इसके अलावा हम ये बात करें कि जो stocks रहे जहां से ये सहारा मिला तो वो रहे सेमीकंडक्टर वाले, IT वाले, वहां से बाजार को सहारा मिलता हुआ दिखा है। आज जो नजर होगी वो होगी महंगाई दर के आंकड़ों पर। सीपीआई महंगाई के आंकड़े आएंगे और मंथ ऑन मंथ 0.1 परसेंट की बढ़त का अनुमान है। लेकिन एक और अच्छी चीज ये है कि जेरोम पॉवेल का स्टेटमेंट आया है, उन्होंने बयान दिया है और ये कहा है कि सितंबर में दरें घटने को लेकर उसको संकेत के तौर पर देखा जा रहा है। आपको याद होगा कि सीएमई फेड वॉच टूल के हिसाब से भी तिहत्तर परसेंट लोगों को उम्मीद है कि सितंबर में दरों में कटौती देखने को मिलेगी। तो एक ये पॉजिटिव वहां से रुझान निकल के आ रहा है। अगर हम यूरोप के बाजारों की बात करें, तकरीबन कल एक परसेंट के आसपास तक की बढ़त रही है तीनों के तीनों इंडेक्स में, डैक्स में, फुटसी में और कैक में। बॉन्ड यील्ड यूएस में 4.2 परसेंट के आसपास स्थिर है। डॉलर इंडेक्स भी 105 के आसपास ही है, उसके नीचे कारोबार कर रहा है। ब्याज दरों में कटौती की उम्मीद से सोने में थोड़ी सी तेजी बढ़ी है और सोने के साथ साथ क्रूड में हमने देखा है कि वहां पर भी थोड़ी सी तेजी क्रूड में बढ़ी है, क्योंकि ओपेक ने मजबूत मांग का और बढ़िया इकोनॉमिक ग्रोथ का अनुमान जताया है और ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ अनुमान दो दशमलव आठ परसेंट से बढ़ाकर किया है दो दशमलव नौ परसेंट। तो इसके चलते हमने क्रूड में देखा कि करीब करीब एक डॉलर के आसपास की तेजी हुई है। कल चौरासी दशमलव आठ का भाव था, वो बढ़ के हो गया है साढ़े पिचासी के आसपास का। तो क्रूड से थोड़ी थोड़ी सी हम ये कह सकते हैं कि दो महीने की ऊंचाई पर तो ऑलरेडी था, ज्यादा टेंशन नहीं है, मतलब एक रेंज में अभी भी कारोबार कर रहा है। लेकिन आज जो हमारे लिए संकेत हैं ओवरऑल वो ठीक ठाक हैं और सबसे अच्छी संकेत ये है जिसको हम सुनना चाहते हैं, जिसको हम देखना चाहते हैं, आज जब महंगाई दर के आंकड़े आ जाएंगे अमेरिका अमेरिका में, उससे और पुख्ता हो जाएगा कि फेड की ट्रेजेक्टरी क्या होगी, दिशा क्या होगी और फेड क्या विचार करता है दरों को लेकर। लेकिन अब हम मान के चल रहे हैं कि सितंबर में एक रेट कट के लिए तैयार रहिए। कुछ कुछ ऐसे संकेत भी निकल के आ रहे हैं हम हमारे लिए वहां से, और इसके चलते हमने देखा कि अमेरिकी बाजारों में कल बढ़िया तेजी रही। एशियाई बाजारों की बात करें, एशिया में भी ठीक ठाक कारोबार हो रहा है। तमाम बाजार आप देखेंगे मजबूती के साथ ही कारोबार कर रहे हैं।
हैंगसेंग, निकेई, ताइवान, ये सारे के सारे बाजार एक परसेंट ऊपर है और गिफ्ट Nifty भी है मजबूत आज ओपनिंग के संकेत दे रहा है, चौबीस हजार चार सौ के ऊपर कारोबार कर रहा है। तो ये तो हो गए ग्लोबल संकेत, जहां से संकेत ठीक है, लेकिन आज है Nifty की वीकली एक्सपायरी, कल bank Nifty की कल वीकली एक्सपायरी थी, तो आज बाजार की रणनीति क्या होगी? क्या हमें यहां पे बाउंस बैक देखने को मिलेगा? चौबीस चार सौ के ऊपर फिर से बाजार जाएगा, चौबीस चार सौ से पांच सौ वाली रेंज में? ये एक बहुत ही क्रूशियल चीज है। बड़े शेयरों पर निश्चित तौर पर नजर रहेगी, रिलायंस पर, एचडीएफसी बैंक पर, और इसके अलावा इंडेक्स में वेटेज के लिहाज से आईटी शेयर बहुत प्रमुख हैं। आज शाम को टीसीएस के नतीजे भी आ जाएंगे बाजार बंद होने के बाद। आ, कल हमने कमजोरी देखी आईटी शेयर में, हालांकि टीसीएस का मुनाफा घटने का अनुमान है, लेकिन देखते हैं कि आगे को लेकर कंपनी किस तरह का अनुमान जताती है, गाइडेंस क्या देती है, उस पर पूरी की पूरी नजर रहेगी। और आज दिन भर आईटी शेयर फोकस में रहेंगे। आपको हम आ, नतीजों से पहले का ट्रेड भी बताएंगे टीसीएस में आज, और एचसीएल टेक के नतीजे कल रहेंगे, तो साथ साथ आज रिएक्शन होते हुए देखेंगे। लेकिन चलते हैं जरा अब ये समझ लेते हैं कि एफआईआई से क्या संकेत हैं, और एफआईआई के साथ साथ अगर आपको Nifty को लॉन्ग करना है या Nifty को शॉर्ट करना है करना है क्या आपकी रणनीति होनी चाहिए, कौन से लेवल आपको फोकस में रहना चाहिए, ये सब कुछ विस्तार से आपके सामने लेकर आएंगे। लेकिन एफआईआई की लगातार खरीदारी हो रही है, कैश में लगातार हमने कल देखा था कि छठे दिन बाइंग आई है, एक हजार बयासी करोड़ रुपए की एक ठीक ठाक साइज की बाइंग हमने कल देखी है। डिम्पी हमारे साथ जुड़ गए हैं। डिम्पी, एफआईएस की लॉन्ग होल्डिंग आ, कितनी कम हुई है, क्या संकेत मिल रहे हैं और आ, आ, बाकी ऑप्शंस के आंकड़े क्या कह रहे हैं उनके?
देखिए, पहले मैं एफ की होल्डिंग पे आता हूँ। करीब सवा महीने बाद मैंने पहली बार ऐसा देखा है कि एफ की होल्डिंग थोड़ी कम हुई है। <clears throat> कल तक ये करीब चौरासी परसेंट थी, अब घटकर करीब अस्सी परसेंट हो गई है। कल 79 पॉइंट समथिंग आई है। कल market को देख के भी आपको ऐसा लग रहा होगा, अगर आप bank Nifty वगैरह देखेंगे तो आपको कल देख के भी ऐसा लग रहा होगा कि अटेम्प्ट नहीं हो रहा था ऊपर आने का, नहीं तो ये bank Nifty एक घंटा नीचे रह जाए। आपने कभी ऐसा सोचा भी नहीं होगा पिछले एक महीने में, तो आपकी आदत ऐसी आ गई है कि bank Nifty को एक घंटा आप नीचे देख लें तो आपको लगता है कि भाई ये तो सबसे बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, प्लस कर लो, और प्लस हो जाता था और चल भी जाता था, क्योंकि एफ आई अडिग थे, एफ आई का पैसा था, हॉट मनी थी, market को उड़ा के ले जाती थी। लेकिन वो ऐसा नहीं कि चार परसेंट कम होने से बिल्कुल आप निराश हो जाएं या ऐसी कोई प्रॉब्लम है market के अंदर, ऐसा भी कुछ नहीं है। बट हाँ, ये एक रिक्वायर्ड और रूटीन एक्सरसाइज है जो market अपना कर रहा है। मैंने दो वर्ड का इस्तेमाल किया, एक तो रूटीन है और दूसरा रिक्वायर्ड है, ये ज़रूरत भी है। मैं बता रहा हूँ ना, जो एक्सट्रीम तेज़ी वाले हैं वो भी कह रहे थे कि कोई डिप आएंगे तभी हम तेज़ी करेंगे। जो एक्सट्रीम तेज़ी वाले हैं, जिन्होंने कभी मंदी की ही नहीं, कभी करेंगे भी नहीं, वो भी कह रहे थे कि डिप मिलेगा तो हम प्लस करेंगे। तो डिप सबके रिक्वायरमेंट है, एग्जिट वालों को जिनको एग्जिट लेना है और जिनको वापस एंट्री करनी है उनको भी। तो फिलहाल कल एक छोटा सा मौका मिला, कल एक पॉइंट और मिला, कल पहली बार हमने देखा दोनों ही इंडाइसिस में अनवाइंडिंग की पोजीशंस बनी हैं। एक चीज़ मेरे को कल और दिखी जो मैं कल नोटिस करवाना चाहता हूँ, वो है फिर से धीरे धीरे करके रिटेल का पार्टिसिपेशन market के अंदर बढ़ना। हालांकि बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा। मैं कल के नंबर आपको सिर्फ बताऊं तो सिर्फ 33% से वो बढ़कर 35% हुआ है रिटेल। रिटेल जितना बढ़ता जाएगा बाज़ार उतना उतना वीक हैंड्स में ट्रांसफ़र होता जाएगा। कल एफ I जब माल बेच रहे थे तो कोई तो पकड़ रहा होगा ना सिस्टम में, तो कल धीरे धीरे करके रिटेल ने वो माल पकड़ लिया। बहुत ज़्यादा नहीं ट्रांसफ़र हुआ, बहुत ज़्यादा टूटा नहीं, कुछ नहीं हुआ। ये अनवाइंडिंग का प्रेशर आपकी स्क्रीन पे प्रोड्यूसर साहब ने डाल दिया है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, डी आईज के नंबर। डी आईज अभी 33% पर है। ये ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, ध्यान रखिएगा। डी आईज 33% पे चल रहे हैं, इनमें कोई किसी तरह का कोई बदलाव नहीं है। 33% की लॉन्ग होल्डिंग इनकी जस की तस है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। बाज़ार को अगर अब चलना है तो डी आईज को अपनी भूमिका निभानी होगी। अगर बाज़ार को अब नहीं चलना है या थोड़ा नीचे और आना है तो डी I stand still रहेंगे। तो आप दो नंबर्स को बहुत अच्छे से देखना। अब पहला नंबर कि रिटेल की पार्टिसिपेशन लॉन्ग में कितनी बढ़ रही है, जैसे जैसे वो लॉन्ग में बढ़ेगी आप समझ लेना ऊपर के रेजिस्टेंसेस वो पक्के होते जा रहे हैं, और जैसे जैसे एफ आई थोड़ा भी घटेगा तो आपका काम हो जाएगा। तो आपका क्या एक डिप की जो रिक्वायरमेंट है वो हो जाएगी। मेरी डिप की जो रिक्वायरमेंट है वो बावन हज़ार से नीचे आके bank Nifty पे और चौबीस हज़ार से नीचे आके Nifty पे आके कंप्लीट होगी। वो तब की तब देखते हैं, जब तक नहीं आएगा मैं अपने सौदे के साथ एंटर नहीं करूंगा। ये मैंने मोटा मोटी एफ I D S का नंबर आपको बता दिया।
ठीक है, तो ये एफ I S और डी I S की पोजीशनिंग की बात हो गई, पर डिम्पी अगर अब Nifty की बात करें तो क्या कुछ लेवल्स वहाँ पे महत्वपूर्ण रहेंगे वो बताइए, क्योंकि कल Nifty50 में भी हमने कई समय बाद डिम्पी ऊपरी स्तरों से एक डिसेंट करेक्शन देखा, पर कैसे देखा जाए इसको? क्या क्या आज जो गिफ्ट Nifty संकेत दे रहा है, क्या फिर से हम एक रीबाउंड दिखा सकते हैं थोड़ा सा?
देखिए, कोई भी चीज़ अगर जब पहली बार होती है ना तो ट्रस्ट नहीं होता। आप अगर आप तेज़ी भी देखते हैं ना तो बहुत सारे टेक्निकल एनालिस्ट आपको ये बोलते होंगे इसका कॉन्टिन्यूटी इफेक्ट चाहिए, यानी कि बार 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 चाहिए तब जाके वो चीज़ पक्की होगी। कल पहली बार 100 पॉइंट की गिरावट रही Nifty के अंदर, और कल दो इंपॉर्टेंट चीज़ थी, कल H D F C और रिलायंस दोनों एब्सेंट थे market के अंदर, तो ये पहली बार हुआ है ना। विक्स करीब 15 के आसपास पहुंच रहा है, ये भी पहली बार हो रहा है अब वापस से, ठीक। तो ये सारी चीज़ें ये इंडिकेट करते हैं कि इसका कॉन्टिन्यूटी इफेक्ट चाहिए। अब आप कह रहे हैं कि गिफ्ट Nifty तो ऊपर है, क्या ये रीबाउंड हो जाएगा? बस यही तो चेक करना है। अगर ये रीबाउंड हो रहा है तो ये कल का ही सिर्फ सौदा मान के छोड़ दिया जाएगा। अगर ये रीबाउंड नहीं हो रहा तो आप प्रिपेयर हो जाएगा, 24,000 market टेस्ट कर सकता है।
और उसके लिए आपको वेट करना चाहिए। कल भी हमने आपको 24,200 की इंपॉर्टेंस बताई थी, आपने एग्जैक्टली 24,200 से ही बाजार को वापस पलटी मारते हुए देखा होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये जो बाजार गिर रहा है ना, ये आप ऐसा समझ लीजिए कि एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी के तौर पर है। ये बाजार बजट के बाद भी और गिर सकता है, उससे पहले गिर सकता है, ये मैं नहीं कह सकता, बट हाँ गिरने के बाद ही अपॉर्चुनिटी बनेगी, तो पहले थोड़ा और नीचे आने की गुंजाइश होनी चाहिए। अब आपके पास अगर पोजीशन है Nifty की तो क्या करें? Nifty की पोजीशंस है तो मैं तो आपसे तीन चार दिन से कह रहा हूँ, पर आप प्रॉफिट बुक करना चाहें तो आप कर सकते हैं, आपकी इच्छा है। आपको लग रहा है नहीं सर हमने तो बहुत कमाया बाजार से, Nifty से स्पेशली और bank Nifty से, तो हम तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाएंगे 100-200 पॉइंट का, हमको फ़र्क नहीं पड़ता, हमने हज़ार पॉइंट कमाए हुए हैं। ठीक है सर, तो फिर आप एक काम करो, 24,200 का और 24,000 तक का रेंज का एक स्टॉप लॉसेस डाल दो। आप इसके नीचे फिर मत कैरी करना, क्योंकि इसके नीचे मैं आपको फिर से नोटिस कराता हूँ, बियर्स अपना दम दिखाने के लिए ज़रूर आएंगे। जब तक 24,000 और 24,000 की रेंज ब्रेक नहीं होती, market एक स्प्रिंग की तरह है, जैसे नीचे लाओगे वैसे ऊपर आने की प्रोबेबिलिटी है। जैसे आज आपको फील हो रहा है वापस से, ये आज होगा नहीं होगा थोड़ा मुश्किल है, मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए पुल बैक। मेरे हिसाब से बाजार का कॉन्टिन्यूटी इफेक्ट कंटिन्यू होना चाहिए, यानी कि जो कल कमजोरी आई है ये थोड़ी और एक्सटेंड होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट, जिनके पास भी नई पोजीशंस है उनको वेट करना चाहिए, उनको 24,200 के जस्ट नीचे या 24,000 के आसपास वेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। मैं खुद 24,000 के आसपास आके वेट कर रहा हूँ कि एक बार मेरे को लेवल दिख जाए, फिर मैं उस समय सोचूंगा मेरे को प्लस करना भी नहीं करना, लेकिन 24,000 तक आपका और मेरा दोनों का शायद रिस्क रिवार्ड ठीक नहीं होगा। तो ये मैंने आपको जवाब दे दिया। अगर आप मेरे से शॉर्ट का क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो उसका जवाब ना है। बाजार कमज़ोर होने पर भी शॉर्ट नहीं करना चाहिए। उसकी मैं दो वजह आपको बता देता हूँ। पहला, आप एक फ्यूरियस बुल रन में हैं। दूसरा, एफ I led rally है जिसको हम हॉट मनी कहते हैं। तीसरा, लिक्विडिटी ड्रिवन रैली है जिसके अंदर लिक्विडिटी की किसी तरह की कोई कमी नहीं है, लोगों का इतना पैसा है कि आप छोटा सा डिप लाओ फिर देखो कैसे भर भर के बाजार ऊपर आ जाता है। तो इसलिए ये लिक्विडिटी ड्रिवन रैली है और साथ में इसमें ग्लोबल का तड़का भी लगा हुआ है, तो सारी चीज़ें रोकेगा। एक और चीज़ जो मेरे को नोटिस करवानी है, मैं आपको रिजल्ट्स के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। बाजार एक ऐसे जंक्शन पे है जहाँ पे IT का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अगर टीसीएस, इन्फोसिस जैसे दो बड़े दिग्गजों के नंबर से अच्छे नहीं आए या 100-100 नंबर आए, अगर ये दोनों टूट गए तो आप पक्का समझ लीजिएगा आप 24,000 के ना केवल आएंगे बल्कि 24,000 के नीचे भी जाएंगे। और अगर इन दोनों के नंबर बहुत अच्छे आए, बहुत अच्छे, मैंने वर्ड इस्तेमाल किया है, काउंटर ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छे आए और ये दोनों चल गए तो फिर बाजार 24,000 भी नहीं लाएंगे, उससे पहले भी घुमा सकते हैं। तो आप इस चीज़ के लिए दो नंबर्स को भी क्रिटिकली वॉच कीजिएगा, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
पर ये तो रही Nifty की बात, पर अब bank Nifty की बात कर लेते हैं। कल कई समय बाद bank Nifty में भी एक डिसेंट करेक्शन देखने को मिला और आप अभी बता भी रहे थे कि जहां सौ डेढ़ सौ पॉइंट का डिप मिले वहां पे बायर्स खड़े हो जाते थे Nifty Bank के लिए। पर कल के करेक्शन के बाद डिम्पी, क्या यहाँ पे भी थोड़ा सा मूड और माहौल बदलता हुआ दिख रहा है? कोई लेवल्स हैं जो कि क्रिटिकली वॉच करने चाहिए?
देखिए, दो चीज़ें आपको मैंने ऑलरेडी स्टार्टिंग में भी पहले बताई। पहला एक तो अनवाइंडिंग का प्रेशर आया। देखिए, सिस्टम में चार तरीके होते हैं, शॉर्ट, अनवाइंडिंग, लॉन्ग, कवरिंग। तो जो सबसे खतरनाक होता है ना वो अनवाइंडिंग होता है, क्योंकि यहाँ पे डिलीवरी बेस्ड सेलिंग होती है। डिलीवरी बेस्ड सेलिंग किसने की है? ये कल एफ ने की है, जिसकी बदौलत आप ऑल टाइम हाई बना बना के आपके हाथ थक गए होंगे। तो कल चार परसेंट अगर उन्होंने खाली किया तो इसको गंभीरता से लेना चाहिए। और कल आपको market फील हो रहा होगा, बहुत सारे लोगों को कल फील हो रहा है जिनकी स्क्रीन रीडिंग आती है, जिनको करनी स्क्रीन देख के पहचान जाते हैं बाजार के अंदर टिपिकली क्या हो रहा है। तो कल वो हुआ है। तो bank Nifty के अंदर भी ना अभी देखो खराब कुछ नहीं हुआ, खराब वराब कुछ नहीं हुआ है, थोड़ा सा चीज़ें ठीक हो रही हैं। आप ज़्यादा ही एक्साइटेड थे, मैं आपको कह रहा हूँ कि भाई थोड़ा सा एक्साइटमेंट कम कर दो, पता लगे एंजाइटी की दवाइयाँ खानी पड़ रही हैं आपको। बस मैं इतना ही कह रहा हूँ और कुछ नहीं कह रहा। मैंने बाज़ार को कहीं भी कमज़ोर, कहीं भी ख़राब, निराश, बुझा हुआ, ख़राब हो गया जी, बेच दो जी, सब गंदा है जी, ऐसा कभी नहीं बोला। और मैंने कल पहली बार आपको बोला होगा, कल पहली बार सवा महीने के अंदर पहली बार कि अगर आप ऊपर से bank Nifty को बेचना चाहो तो आप बेच सकते हो, क्योंकि आपकी एक्सपायरी 31 जुलाई तक की है। बजट निपटने के बाद भी 10 दिन तक आपके पास सौदे रह सकते हैं। इसलिए सिर्फ और सिर्फ bank Nifty के बारे में कल मैंने आपको बताया था कि अगर आप ऊपर पे बेचना चाहो तो बेच सकते हो। जिन्होंने कल ऊपर पे बेचा है, माइंड इट, अपने आप सौदे अभी काटना मत, आपको हो सकता है अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में भी आ जाए। तो इसलिए दोनों ही तरह के सौदे भी सिस्टम में होने चाहिए। और दूसरी बात, ये कितना नीचे आ सकता है, देखिए मैंने कल भी आपको नोटिस कराया, बावन हज़ार के नीचे आने पर बियर्स अपना धीरे धीरे करके दम दिखाना शुरू करेंगे। अभी तो बेचारे दबे हुए हैं, उन्होंने इतने थप्पड़ खाए हैं market के अंदर कि आप सोच नहीं सकते। आप एक महीने से करके आ रहे थे, आप एक महीने से कोई भी डिप लाते उड़ा के ले जाते थे, बिना सोचे, बिना तर्क, बिना रीज़न, बिना सिर्फ लिक्विडिटी का दम और सिर्फ एफ आई का दम। तो इसलिए बेचारे वो बहुत डरे हुए हैं। वो बावन हज़ार पे उनका कॉन्फिडेंस जगेगा, धीरे धीरे करके आएंगे, तब वो बुल्स और बियर्स की लड़ाई आपस में होगी, अदरवाइज नहीं होगी। ये बहुत मैं क्लियर कर देता हूँ। और दूसरी बात, जिनके पास पोजीशंस हैं धीरे धीरे चाहे तो अपने प्रॉफिट्स बुक कर सकते हैं, हमने आपको कल भी नोटिस कराया था। अगर आप नहीं करना चाहते, बोले सर हमने तो बहुत कमाया है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर आप बावन हज़ार तक अपना कर ही लेना प्रॉफिट बुक थोड़ा बहुत, नहीं तो फिर जैसे आपको अपने वित्तीय सलाहकार आपको राय दें। दूसरा पॉइंट, शॉर्ट करना है क्या? अब नहीं करना, क्योंकि कल की शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी थी, कल हमने बता दिया। आज शॉर्ट मत करना, अब शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बावन हज़ार के जस्ट नीचे मिलेगी और इक्यावन हज़ार के आसपास मिलेगी। देखते हैं तब की तब क्या होगा, अभी मैं कोई इस पर कोई टेक नहीं ले रहा। तो फिलहाल आपके पास पोजीशंस हैं तो मैंने बता दिया, नई पोजीशंस वालों को डिप की वेट करनी चाहिए। खराब वराब कुछ नहीं हुआ, बट हाँ एक रिक्वायर्ड करेक्शन ज़रूरी है, वो कंप्लीट हो जाएगी तो फिर अच्छा लगेगा, बाजार हेल्दी हो जाएगा, नहीं तो बहुत मीठा खाएंगे, डायबिटीज़ होने की प्रॉब्लम है।
ओके ठीक है, तो एक काम करते हैं, आप शॉर्ट का क्वेश्चन प्रिपेयर ही कर रहे थे, मैं ही आपको रोक देता हूँ, शॉर्ट what मत पूछना आप, क्योंकि bank Nifty पे भी शॉर्ट नहीं है। एक और चीज़ मैं बस इसके अंदर नोटिस करा देता हूँ, दस शेयर एफ एंड ओ बैन के अंदर है। मैंने कल आपको एंजाइटी का लेवल बताया था कि market के अंदर एंजाइटी जब होती है, जब बैन शेयर्स की संख्या बढ़ती जाती है। कल नौ थे, आज दस हो गए हैं। एक और चीज़ बता देता हूँ, पुट कॉल रेशियो कल घटने के बाद भी पुट कॉल रेशियो बढ़ा है bank Nifty का। ये पहली बार हुआ है, ये एक महीने में पहली बार ऐसा हुआ है कि bank Nifty घटा है, यानी कि टूटा है, बट कि पीसीआर बढ़ गया। इसका मतलब पुट्स का पार्टिसिपेशन कल market के अंदर हुआ है। किरण जानी, देवांग शाह, दो मेहमान मेरे साथ जुड़ चुके हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है, थैंक यू वेरी मच. आप दोनों ने हमारे लिए टाइम निकाला और मेहमान भी धीरे धीरे करके मेरे साथ जुड़ते जाएंगे, उन सबसे करेंगे बातचीत हम। किरण सर नमस्ते, एक बार जरा जल्दी से आपका Nifty Bank Nifty पे आपका व्यू पॉइंट और फिर हम आगे बढ़ेंगे stocks के साथ। पहले अपने शेयर्स बता दीजिए Kiran ji. Good morning.
Very good morning everyone. So overall Nifty bank Nifty जैसे आपने बताया कि चांसेस आर वेरी लेस कि यहाँ से भी हमें रिकवरी दिखे, कंटिन्यूस ट्रेंड हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से ओवरऑल हायर स्ट्राइक के ऊपर ओपन इंटरेस्ट भी बिल्टअप हुआ है और जिस तरह से हम चार्ट देख रहे हैं वहां पे भी नेगेटिव डाइवर्जेंस कहीं ना कहीं प्लॉट हुआ है। तो Nifty की अगर हम बात करें तो जब तक ऊपर में चौबीस हजार चार सौ का लेवल क्रॉस नहीं होता है तब तक आप देख सकते हो नीचे में चौबीस हजार तीन सौ का सपोर्ट है। जैसे ही वो ब्रेक हुआ चौबीस हजार एक सौ, एक सौ पचास तक की एक शॉर्ट का, एक शॉर्ट साइड की रैली हम देख सकते हैं। Bank Nifty में सिमिलर फेस है, जब तक fifty two thousand five hundred, six hundred का लेवल क्रॉस नहीं होगा सेलिंग प्रेशर बना रहेगा। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि fifty one thousand eight hundred अगर ब्रेक हुआ तो एक अच्छा खासा नीचे के लेवल भी हम देख सकते हैं, जहाँ पे fifty one thousand five hundred तक के लेवल देख सकते हैं। तो आज के कोई भी गैप डाउन के नीचे बाई नहीं करना चाहिए, थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए।
तो ये आपके लिए इंडेक्स पर कंप्लीट रणनीति होगी Nifty की, Nifty Bank की। आ, आ, किरण की यहाँ से सेल के रिकमेंडेशन है Nifty पर 24,100 के टारगेट, 24,410 का स्टॉप लॉस और Nifty Bank भी सेल इक्यावन हज़ार दो सौ। वैसे ऊपर से हम हज़ार पॉइंट रिकॉर्ड हाई से हम नीचे आ चुके हैं Nifty Bank को लेकर, देखते हैं आगे चाल क्या होती है। लेकिन चलिए फटाफट अब ये समझ लेते हैं कि आपके लिए आज stocks में ट्रेड के मौके कहां पर बनेंगे, ट्रेडिंग कॉल समझ लेते हैं और शुरुआत करेंगे देवांग आपसे। बताइए कौन से शेयर हैं आपके फोकस में आज?
Very good morning. First stock यहाँ रहेगा सन फार्मा का। सन फार्मा का ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर है, डेली चार्ट पे stock ने एक अच्छा मोमेंटम देखा, आफ्टर द कंसोलिडेशन stock ने ब्रेकआउट भी देखने मिला है, तो हमें लगता है सन फार्मा में आगे भी अपसाइड देखने मिल सकता है। स्टॉप लॉस रखना है one thousand five hundred forty eight, target है one thousand six hundred sixty. Next stock रहेगा फेडरल बैंक। फेडरल बैंक की बात करें तो overall high top high bottom structure में stock अभी भी ट्रेड कर रहा है, हमें लगता है इसमें आगे भी अपसाइड देखने मिल सकता है। स्टॉप लॉस रखना है वन एटी फोर, टारगेट है वन नाइनटी फोर।
सन फार्मा को खरीदने की सलाह है, फेडरल बैंक। अच्छा, कल ये दोनों के दोनों शेयर हमारे एक्सपर्ट्स के फोकस में थे और इन पर बीटीएसटी भी निकल के आई थी कल शाम के सत्र में। खासतौर से फेडरल बैंक में भी आपको अच्छे मूव्स देखने को मिलेंगे। किरण जी, आपका शेयर कौन सा होगा सर?
सो हमारी तरफ से दो stock है, दोनों बाइक की तरफ है। और लास्ट जब हम मिले थे मंगलवार को, तब हमने डिस्कस किया था कि फार्मा सेक्टर और एफएमसीजी कहीं ना कहीं market में आउट परफॉर्म कर सकते हैं। हमने ट्यूसडे के दिन सिंजीन दिया था, उसने काफी अच्छा रिटर्न दे दिया है। अब आज जो हम stock दे रहे हैं वो सन फार्मा है। सन फार्मा में आप देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर एक अच्छा खासा एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है। कल के सत्र में भी हमने देखा जहाँ पे market एक नेगेटिव टेरिटरी के अंदर ट्रेड कर रहा था, ये stock काफी एक स्ट्रेंथ के साथ होल्ड था। डेरिवेटिव स्पेस पे भी आप देखोगे तो अच्छा खासा लॉन्ग बिल्डअप हमें देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल काफी बढ़िया सेटअप है। तो सन फार्मा हम लॉन्ग करके जाएंगे। जिस तरह के चार्ट पैटर्न है 1590 के आसपास आप लॉन्ग कीजिए, 1630 तक के हमारे टारगेट रहेंगे एंड 1570 एज अ स्टॉप लॉस हम मेंटेन करेंगे सन फार्मा के अंदर। नेक्स्ट जो कॉल रहेगा वो एफएमसीजी में से डाबर रहेगा। डाबर का भी आप डेली प्राइस चार्ट देखोगे तो कहीं ना कहीं कप एंड हैंडल पैटर्न या तो इंटरडे चार्ट्स के ऊपर आप देखोगे तो राउंडिंग बॉटम पैटर्न ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे भी लॉन्ग बिल्डअप है, मोमेंटम इंडिकेटर बुलिश जोन के अंदर है। कल हमने देखा कि उसका प्रीवियस जो ब्रेकआउट था उसको रिटेस्टिंग करके एक दो जी कैंडलस्टिक्स पैटर्न भी बनाई है। तो कहीं ना कहीं थोड़ा पोजिशनल आउटलुक रख के डाबर यहाँ पे आप बाई कीजिए। 630 के आसपास की क्लोजिंग है, 660 का हम टारगेट देख रहे हैं और 615 एज स्टॉप लॉस हमें देखना है। तो सन फार्मा एंड डाबर हमारी तरफ से बाई कॉल रहेगी। तो स्टॉक स्पेसिफिक तेजी रहेगी, लेकिन इंडेक्स के अंदर चांसेस है हम लोअर लेवल देख सकते हैं।
फोकस है वो साफ साफ दिख भी रहा है और सन फार्मा ये किरण की भी रडार पर है। टारगेट का हालांकि फर्क है, देवांग का टारगेट है 1660 का, किरण का टारगेट है 1630 रुपए का। 1570 के स्टॉप लॉस के लिए आपको इसको खरीदना है। और डाबर, जिसमें कि हमने देखा था कि अच्छे मूव्स आए थे क्यू वन के अपडेट के बाद, डाबर के शेयर में भी तेजी यहां से आपको दिखेगी। 660 का टारगेट है, स्टॉप लॉस है 615 रुपए का। ये दो शेयर हो गए किरण जी की तरफ से। आयुष, आप बताइए, आपका भरोसा कहाँ है? क्या इसी में से आपके भी शेयर होंगे, फार्मा में से, एफएमसीजी में से, कंजम्पशन वाले थीम में से?
Uh, मेरे यहाँ से थोड़े दो डिफरेंट शेयर है, मेरे भी दो बाय कॉल है। मुझे लगता है स्टॉक स्पेसिफिक बाइंग रह सकती है। कल के सेशन में एक एसबीआई कार्ड मेरा फर्स्ट stock रहेगा। अगर एसबीआई कार्ड की बात करें तो अपने 200 डे मूविंग एवरेज का ब्रेकआउट दिया है, जो कि लास्ट उसने टेस्ट किया था सितंबर 2023 में। तकरीबन 8-9 महीने का stock ने ब्रेकआउट दिया है कल के सेशन में और क्लोजिंग बहुत स्ट्रॉन्ग रखी है। प्लस एक मंथली चार्ट पे एक डबल बॉटम फॉर्मेशन है अगर लाइन चार्ट में हम देखते हैं तो, प्लस एक down the sloping trend line का ब्रेकआउट भी हम देख रहे हैं stock में। तो मुझे लगता है एसबीआई कार्ड को यहाँ से बाई किया जा सकता है फॉर टारगेट 775। यहाँ पे जो आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है वो सेवन थर्टी रुपीज का रहेगा।
सेकंड stock मुझे अच्छा लग रहा है वो न्यू इंडिया इंश्योरेंस का। न्यू इंडिया इंश्योरेंस को मैंने आपको पिछली बार भी अपने लोअर लेवल्स पे भेजा था, हमारे टारगेट्स भी अचीव हुए थे। अभी मुझे लगता है इसमें वापस री इनिशिएट किया जा सकता है इस कॉल को। इसमें राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन ऐसी है वीकली चार्ट पर, मंथली चार्ट पर फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन ऑलरेडी हो चुका है, ब्रेकआउट ऑलरेडी दे चुका है। तो सारे इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस के ऊपर stock ने अपने आपको अच्छे से रखा हुआ है। तो मुझे लगता है न्यू इंडिया इंश्योरेंस को यहाँ से डेफिनेटली बाई किया जा सकता है फॉर टारगेट ऑफ 290। यहाँ पे तो आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है और टू सिक्सटी नाइन रुपीज करेगा।
ठीक है, तो ये दो कॉल्स आयुष की तरफ से, तो एक बार क्विकली रिकैप कर देते हैं हमारे एक्सपर्ट्स की जो कॉल्स हैं आपके लिए। तो किरण का मानना है कि इंडेक्स में थोड़ी बिकवाली ज़रूर हो सकती है, पर एफएमसीजी और फार्मा स्पेस पे आप नज़र रखिए। फार्मा स्पेस में सन फार्मा उनका पसंदीदा पिक है यहाँ पे, और साथ ही डाबर भी उनको पसंद आ रहा है। यहाँ पे आप 660 तक के टारगेट्स के लिए 615 के स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कर सकते हैं। इसके अलावा आयुष की तरफ से एसबीआई कार्ड्स कल यहाँ पे एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी निचले स्तरों से, यहाँ पे उनका भरोसा है। साथ ही न्यू इंडिया इंश्योरेंस, क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं कि बजट से जुड़ी जितने भी इंश्योरेंस काउंटर्स हैं वो काफ़ी एक्टिव हो गए हैं और उम्मीदें भी लगाई जा रही हैं कि यहाँ पे कुछ सरकार की अनाउंसमेंट्स आएँ, तो न्यू इंडिया इंश्योरेंस जो है उनका यहाँ पे पिक है। साथ ही देवांग की बात करें तो इनको भी सन फार्मा पसंद आ रहा है, तो हमारे दो कॉल्स की नज़र सन फार्मा पे है। साथ ही फेडरल बैंक, यहाँ पे भी कल हालांकि बैंकिंग का मूड इतना अच्छा नहीं था, पर फेडरल बैंक ने हरे निशान में ही क्लोजिंग दी। यहाँ पे देवांग का भरोसा कायम है। 194 के टारगेट्स वो उम्मीद कर रहे हैं, 184 के स्टॉप लॉस यहाँ पे आपको लगाना है। तो चलिए, ये थी हमारे एक्सपर्ट्स की कॉल पर। अब हम नतीजों के सीज़न के बीच में हैं और कुछ एक कंपनीज के नतीजे आना शुरू भी हो गए हैं। तो आइए सबसे पहले आपको बता दें कि Q1 के अपडेट्स और नतीजे कहाँ पर आए हैं, और ये लिस्ट लेकर अशेषा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अशेषा, गुड मॉर्निंग, बताइए कहाँ पे है नतीजे?
गुड मॉर्निंग सृष्टि। तो बिल्कुल नतीजों का दौर शुरू हो चुका है। सबसे पहले जेटीएल इंडस्ट्रीज के नतीजों की बात करते हैं। अनुमान के मुताबिक नतीजे दिखाई दिए इस क्वार्टर में। रेवेन्यूज की बात करें तो करीब 2% की बढ़ोतरी दिखी, मुनाफे में भी करीब 20% की बढ़ोतरी इस क्वार्टर में दिखी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और मार्जिन्स की बात करें तो 7.7% पे मार्जिन्स आए वर्सेस 7.1% जो कंपनी ने same time last year report किए थे। तो ऑल इन ऑल अनुमान के मुताबिक नतीजे जेटीएल इंडस्ट्रीज ने रिपोर्ट किए हैं। इसके अलावा टाटा एलेक्सी की बात करते हैं, यहाँ पर भी नतीजे अनुमान के मुताबिक आए थे। थोड़ी सी कमजोरी दिखी लेकिन वन ऑफ इम्पैक्ट था मार्जिन्स में, जिसके चलते मार्जिन्स पर इस क्वार्टर में इम्पैक्ट दिखाई दिया। मैनेजमेंट कमेंट्री की बात करें तो मैनेजमेंट की कमेंट्री ट्रांसपोर्टेशन और मीडिया सेगमेंट को लेकर काफ़ी अच्छी आई है। तो रेवेन्यूज में 2.3% का ग्रोथ दिखा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर। मार्जिन्स में सीक्वेंशियल बेसिस पर थोड़ी सी कमजोरी, लेकिन जैसे मैंने बताया वन ऑफ इम्पैक्ट था, इसीलिए मार्जिन्स में सीक्वेंशियल बेसिस पर इम्पैक्ट दिखाई दिया।
इसके अलावा केसोराम इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, कमजोर नतीजे फिर एक बार कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं। इनफैक्ट बॉटम लाइन पर कंपनी ने घाटा रिपोर्ट किया है, करीब 62 करोड़ का लॉस रिपोर्ट किया है वर्सेस 32 करोड़ जो कंपनी ने same time last year report किया था। तो ऑल इन ऑल कमजोर नतीजे केसोराम इंडस्ट्रीज ने रिपोर्ट किए हैं। इसके अलावा ऑपरेशनल अपडेट्स की बात करते हैं तो सबसे पहले सुला विनयार्ड्स, काफ़ी अच्छे ऑपरेशनल अपडेट्स कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं। नेट सेल्स की बात करें तो 130 करोड़ के आसपास नेट सेल्स आए हैं, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 10% का ग्रोथ कंपनी ने रिपोर्ट किया है। कंपनी ने highest ever operational updates report किए वॉल्यूम्स फर्स्ट क्वार्टर में। याद रखें इलेक्शन का इम्पैक्ट था, ड्राई डेज थे फर्स्ट क्वार्टर में, उसके बावजूद वॉल्यूम ग्रोथ काफ़ी अच्छा रहा है। तो अच्छे ऑपरेशनल अपडेट्स के चलते सुला विनयार्ड्स पर भी स्ट्रीट की नज़र रखें। तो कई सारे stocks जो नतीजों के और ऑपरेशनल अपडेट्स के दम पर फोकस में रहेंगे, लेकिन अब हमारे साथ शरद भी जुड़ चुके हैं जो बाकी खबरों वाले शेयर्स की लिस्ट देंगे। शरद गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग आशीषा। तो ऑफकोर्स खबरों वाले शेयर्स की बात करें तो ग्लेनमार्क लाइफ साइंस फोकस में रहेगा। अब इसलिए ऑफकोर्स ग्लेनमार्क लाइफ साइंस के बारे में कहूँगा क्योंकि उनके जो प्रमोटर है ग्लेनमार्क फार्मा, वो लगभग 7.84% स्टेक की बिकवाली करने वाले हैं। और याद रखिए जो फ्लोर प्राइस है वो आठ सौ दस रुपये प्रति शेयर का है, यानी कि लगभग आप कह सकते हैं आठ परसेंट डिस्काउंट पे ओ एफ एस। लेकिन याद रखिए रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए जो है खुलने वाला है आपका कल, यानी कि सेकेंड जुल, आपके ट्वेल्थ जुलाई को। येस बैंक की भी बात कर लेते हैं तो यहाँ पे एजेंसीज की रिपोर्ट आ रही है कि फर्स्ट अबू धाबी बैंक जो है पोटेंशियल सूटर हो सकते हैं लगभग फाइव बिलियन डॉलर की स्टेक को लेके, जिसका ऑलमोस्ट 51% स्टेक रहेगा। और याद रखिए जो जापानीज बैंक्स हैं उनमें भी इंटरेस्ट आ रहा है। इंटरेस्टिंगली मूडीज़ ने अफर्म कर दिया येस बैंक की बी ए थ्री रेटिंग्स, लेकिन रेटिंग्स में एक टाइप से तब्दील हुई है पॉजिटिविटी के तरफ। पहले था स्टेबल, अब हो गया पॉजिटिव। तो येस बैंक के जो है फाइनेंशियल क्रेडिट प्रोफाइल में भी एक अच्छी इंप्रूवमेंट आ रही है। कल ब्लॉक डील्स हुए थे बहुत, लेकिन बड़े-बड़े दिग्गज फॉरेन इन्वेस्टर्स आए हैं। ये मैं सब आपको बताता हूँ एक एक करके। मैनकाइंड फार्मा में कैपिटल ग्रुप तो बेचा एक परसेंट स्टेक जिसका वैल्यू 770 करोड़ है, लेकिन जो आए हैं अंदर Citi group, Goldman Sachs, Norges banks. Norges banks आपका सेंट्रल बैंक है नॉर्वे का और बहुत सारे इमर्जिंग मार्केट्स में इन्वेस्ट करते हैं। डिलीवरी की बात करें तो यहाँ पे कनाडा पेंशन फंड पूरा एग्जिट लिया, 3.2% स्टेक है, लेकिन अब्जॉर्प्शन हुई है आपके फिडेलिटी ग्रुप से, ब्लैक रॉक ग्रुप से, जो दुनिया का सबसे बड़ा एसेट मैनेजर है। नायका की बात करें तो यहाँ पे भी कैनेडियन पेंशन फंड ने अपनी स्टेक को थोड़ा पेयर किया है, 0.5% स्टेक की बिकवाली की है। मार्च क्वार्टर में इनका लगभग डेढ़ परसेंट स्टेक था और जो अब्जॉर्प्शन आई है भारत के domestic institution ICICI Pru mutual fund ने लिया। अब आईआरबी इंफ्रा की भी बात कर लेते हैं, यहाँ पे टोल रेवेन्यू जून के महीने में बहुत शानदार रही है, पैंतीस percent year on year basis पे बढ़ा है। एंड ऑफकोर्स चार या पाँच महीने बाद ये आपके रोड इंफ्रा कंपनीज जो है टोल हाइक्स भी लिए हैं, तो उसका भी पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो देखने मिल रहा है। और आखिर में मैं पीटीसी इंडस्ट्रीज़ को लूँगा। यहाँ पे 13 जुलाई को इंपॉर्टेंट बोर्ड मीट है, जहाँ पे वो फंड रेज जो है उस पर विचार करेंगे।
शुक्रिया शरद, और साथ ही अशेषा भी हमें ये बताने के लिए कि नतीजों वाले शेयर्स कौन से हैं और साथ ही खबरों के दम पे आज कहाँ पे दिखेगा एक्शन। तो कई सारे इंटरेस्टिंग नाम आज सामने आए हैं और शुरुआत करते हैं येस बैंक पे चर्चा से, क्योंकि देखिए कुछ दिनों पहले भी जिस तरीके की खबरें आ रही थी कि एसबीआई अपना स्टेक सेल करेगा, उसके लिए कुछ बायर्स आ रहे हैं, तो उस पर एसबीआई का क्लैरिफिकेशन भी आया था और हमने विनीत जी से राय भी ली थी कि कैसा दिख रहा है येस बैंक। उन्होंने ये ज़रूर बताया था कि जी हाँ, लंबे समय के इन्वेस्टर्स जो हैं ले सकते हैं, पर आज जो इंटरेस्टिंग खबर आई है आ, कि यहाँ पे आ, कुछ बड़े इंटरनेशनल बैंक्स जो हैं सामने आ रहे हैं, इंस्टीट्यूशन सामने आ रहे हैं इसके हिस्सा खरीदने के लिए, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और किरण, एक बार आपसे समझना चाहेंगे येस बैंक कैसे प्लेस देख रहे हैं आप? आ, थोड़े मोमेंटम में stock ज़रूर था, पर दो से तीन दिनों में थोड़ा मोमेंटम फिर से एक stock थोड़ा सा करेक्ट ज़रूर हुआ है। क्या यहाँ पे आज एंट्री मिल सकती है और अगर मिले तो फिर क्या यहाँ पे लेना चाहिए?
yes bank की अगर हम बात करें तो डेली चार्ट के ऊपर एक जो बड़ा बुलिश कैंडलस्टिक्स पैटर्न बना था, उसके बाद हम देख रहे हैं कि तीन दिन से लगातार stock lower top lower bottom बना रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अपनी जो important moving average like fifty, hundred and twenty days है उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो कोई भी गिरावट आती है नीचे में हमें ध्यान रखना है 24 का लेवल, जब तक 24 के लेवल के आसपास मिल रहा है तो मेरे हिसाब से बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी यहाँ रखनी चाहिए। एक ओवरऑल स्टॉप लॉस जो हमें रखना है वो 22 का रखना है, परसेंटेज वाइज नो डाउट बड़ा स्टॉप लॉस है, लेकिन 22 के नीचे जब तक नहीं जाएगा मेरे हिसाब से इसमें बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं। 24 से लेकर 25 के बीच में एक्यूमुलेट कीजिए 24 के स्टॉप लॉस के साथ। ऊपर में इमीडिएट लेवल पे 27, 28 का टारगेट रहेगा, जैसे ही वो रेजिस्टेंस क्रॉस होता है हम 32 तक की एक रैली देख सकते हैं। तो डेफिनेटली मेरे हिसाब से लॉन्ग करके जाना चाहिए।
लेवल्स जो है किरण की तरफ से आते हुए 22 का यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, 27 के ऊपर अगर निकलता है तो उसके बाद 30 से भी ऊपर के जो लक्ष्य हैं उसके दरवाजे खुल जाएंगे। पर आ, कुछ नतीजों का भी बात कर ले तो एक बार आयुष आपसे टाटा एलेक्सी पे राय जानना चाहेंगे। देखिए जब 9000 के आसपास था तो बहुत बोला जा रहा था कि वैल्यूएशन अब थोड़े एक्सपेंसिव हैं, वहां से stock करेक्ट ज़रूर हुआ, पर अभी भी इस बार भी इसके जो नतीजे हैं उन्होंने निराश ज़रूर किया है। पर टेक्निकली कैसे प्लेस्ड है आयुष टाटा एलेक्सी और क्या करना चाहिए यहाँ पे? आज अगर कमजोरी दिखे तो क्या यहाँ पे खरीदने के मौके तलाशने चाहिए?
टाटा एलेक्सी की बात करें तो काफी टाइम से एक लंबे कंसोलिडेशन में stock चल रहा है। तकरीबन अक्टूबर 2022 से ये एक पर्टिकुलर रेंज में चल रहा है। ऊपर का 9000 का, नीचे का साढ़े सात, साढ़े छह हजार के आसपास का लेवल इसमें मेंटेन किया हुआ है। टाटा एलेक्सी में अगर एक डेली चार्ट की बात करें तो एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर जैसा फॉर्मेशन हो रहा है, जिसका नेकलाइन का ब्रेकआउट 7200 के ऊपर आ रहा है। अगर कोई ट्रेड करने में इंटरेस्टेड है तो डेफिनेटली इसको अगर बाय करना है तो 7200 के आसपास ही इसको बाय करना चाहिए। और इसमें जो एक मेजर नीचे के टाइम पे सपोर्ट आता है, अगर, अ, रिजल्ट के कारण इसमें कुछ भी वीकनेस आती है, 6800 से 6900 एक इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, तो डेफिनेटली यहाँ पे बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं।
हज़ार आठ सौ से छः हज़ार नौ सौ यहाँ पे बाय ऑन डिप्स की रणनीति आप अपना सकते हैं। ये राय टाटा एलेक्सी को लेकर। पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और आपको बताते हैं कि ब्रोकरेजेस के रडार पे कौन से stocks हैं, कहाँ पे आई हैं रिपोर्ट्स। ये पूरी लिस्ट लेकर गौरव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गौरव, गुड मॉर्निंग, बताइए कहाँ पे है रिपोर्ट्स?
तो सबसे पहले आज शुरुआत करते हैं आईसीआईसीआई बैंक के साथ, क्योंकि यहाँ पे एक्सिस कैपिटल ने रेटिंग जो है वो डाउनग्रेड किया है एड रेटिंग पे, बट जो टारगेट प्राइस है वो बढ़ा दिया है उन्होंने थर्टीन हंड्रेड एंड सेवनटीन रुपीज़ से। उनका मानना यह है कि कहीं पे हमें अगर बात करें बैंक की तो लोन ग्रोथ का काफ़ी अच्छा वॉल्यूम हमें देखने को मिला है। इसी के साथ साथ अगर ओपेक्स की भी बात करें तो कहीं पे लोअर है, बट पीपीओपी में थोड़ी स्लो ग्रोथ हमें देखने को मिली क्योंकि निम्स जो है बैंक के वो थोड़े कम है। आगे जाके उनका मानना यह है कि कहीं पे लोअर क्रेडिट कॉस्ट की वजह से लोन ग्रोथ में और पीपीओपी में अच्छा सुधार देखने को मिल सकता है। बट इसी के साथ अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो कहीं पे एक फेयरली वैल्यूड है बैंक और इसीलिए एक कम अपसाइड उनको देखने को मिल रहा है इसके आगे, और इसीलिए उनका जो रेटिंग है वो उन्होंने डाउनग्रेड किया है एड पे। अगली बात करते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की, जहां पे जेफरीज ने बाय रेटिंग बरकरार रखते हुए टारगेट प्राइस जो है वो three thousand five hundred and eighty rupees का दिया है। उनका मानना यह है कि रिलायंस का जियो जो है वो कहीं पर लिस्ट होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है सी वाई ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में, और इसके दो सिनारियोज उन्होंने दिए हैं। अगर वो I P O के थ्रू लिस्ट हो रहा है तो वहाँ पे कंट्रोल काफ़ी अच्छा रहेगा, बट होल्ड को डिस्काउंट मिलेगा रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को, और अगर वर्टिकल स्पिन ऑफ के थ्रू अगर ये रिलायंस जियो की बात हुई तो कहीं पे होल्ड को डिस्काउंट तो नहीं रहेगा, बट ये जो कंट्रोल है वो भी कम हो जाएगा। उनका मानना यह है कि कहीं पे इन्वेस्टर्स जो है वो स्पिन ऑफ रूट को ज़्यादा प्रेफर करेंगे, और इसी के साथ साथ उनका मानना यह भी है कि कहीं पे रिलायंस जियो का 112 बिलियन के वैल्यूएशन पे लिस्टिंग हो सकता है, जिसकी वजह से रिलायंस इंडस्ट्रीज में काफ़ी आगे जाके भी सेवन टू फिफ्टीन परसेंट का अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है। अगली बात करते हैं अंबुजा सीमेंट की, क्योंकि नोमुरा ने यहाँ पे रेटिंग जो है वो अपग्रेड किया है बाय पे और टारगेट प्राइस जो है वो भी बढ़ा के सेवन हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ का दिया है। उनका मानना यह है कि कहते हैं अगर हम वॉल्यूम्स की बात करें तो इंडस्ट्री से ज़्यादा वॉल्यूम ग्रोथ है कंपनी के लिए। अगर हम बात करें ओवरऑल इंडस्ट्री से भी सबसे ज़्यादा वॉल्यूम ग्रोथ है। इसी के साथ साथ एक इनऑर्गेनिक एक्सपेंशन भी हमें देखने को मिल सकता है। और अगर हम कॉस्ट की भी बात करें तो कहीं पे ग्रीन एनर्जी पे डिपेंडेंसी की वजह से लोअर कॉस्ट भी कंपनी को देखने को मिलता है, और इसीलिए उनका एक बुलिश व्यू यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है अंबुजा सीमेंट के लिए। अगली बात करते हैं एम एन एम की, जहाँ पे हमने देखा कि कहीं पे प्राइस कट आया था उनके प्रोडक्ट्स के लिए, और इसी के ऊपर अगर ब्रोकरेज की बात करें तो इन्वेस्टेक ने बाय रेटिंग बरकरार रखते हुए टारगेट प्राइस जो है वो थ्री थाउजेंड हंड्रेड रुपीज़ पे दिया है। उनका मानना ये कि कहती है जो स्ट्रैटेजिक ट्वीक है इसकी वजह से एक दूसरा एड्रेसेबल market जो है कंपनी टैप कर सकता है। इसी के साथ साथ मैनेजमेंट जो है उनका कहना यह भी है कि कहीं पे डिमांड में कहीं पे कमी नहीं आने को मिल रही है, और इसी के चलते हुए उनका एक बुलिश व्यू यहाँ पे बरकरार होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम मॉर्गन स्टैनली की भी बात करें तो उन्होंने भी महिंद्रा एंड महिंद्रा पे ओवरवेट रेटिंग बरकरार रखते हुए टारगेट प्राइस जो है वो थ्री थाउजेंड एंड फोर्टी नाइन रुपीज़ का दिया है, क्योंकि उनका मानना यह है कि आगे जाके अगर हम दूसरे सेगमेंट्स की भी बात करें जैसे ट्रैक्टर हो गया तो उसमें एक सुधार हमें देखने को मिल सकता है। और आखिर में बात करते हैं इंडिगो की, जहाँ पे मॉर्गन स्टैनली ने ओवरवेट रेटिंग बरकरार रखते हुए टारगेट प्राइस जो है वो five thousand one hundred and forty two rupees का दिया है। उनका मानना यह है कि कहीं पे एफ वाई ट्वेंटी सिक्स में दो नए एयरपोर्ट्स आने वाले हैं, इसकी वजह से एक अच्छा वॉल्यूम ग्रोथ हमें देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें इंडस्ट्री की तो कहीं पे कंसोलिडेशन है और इसी के चलते हमें कहीं पे फ्लैटिश यील्ड कंपनी की तरफ से देखने को मिल सकता है, बट इसी के चलते हुए भी उनका एक बुलिश व्यू जो है वो इंडिगो पे बरकरार रखा है। तो ब्रोकरेजेस की देखें तो ये सब कंपनीज पे आज हमारी नज़र बनी रहेगी, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग वर्ड जो है ब्रोकरेजेस की तरफ से हमें इन सब कंपनीज में देखने को मिल रहा है।
ठीक है, तो ये कुछ कुछ ब्रोकिंग हाउसेस के रिपोर्ट्स हैं, इन सब पे हम चर्चा करेंगे। मेरे सहयोगी इसके बारे में आपसे पता करते रहेंगे, लेकिन मैं थोड़ा ब्रेकआउट्स वाले शेयर पे आ जाता हूँ ताकि सबका कॉम्बिनेशन रहे, नहीं तो फिर क्या हो रहा है, रिपीट होते हैं शेयर्स। तो इसलिए मैं आपके सामने कुछ एक ऐसे शेयर्स रखता हूँ जो कि ये थोड़ा सेंस से, खबर से बाहर है, बट वैसे बहुत इंपॉर्टेंट है <clears throat> क्योंकि उनमें कहीं ना कहीं प्राइस एक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आ, पहला शेयर होगा सी एट का। एक बार जरा ये पता करो देवांग भाई, शुक्रिया पहले तो समय देने के लिए। एक बार जरा चेक करेंगे सी एट का शेयर, मैं टिल बजट तक रखना चाहता हूँ।
सेट की बात करें तो सेट में डेफिनेटली एक अच्छा हमने एक एक चार्ट पैटर्न बनाया है डेली चार्ट पे एक कंसोलिडेशन हो रहा है ऑन द अपसाइड में, तो हमें लगता है अपसाइड इसमें देखने और मिल सकता है, करीबन 2750 तक के जोन देखने मिल सकते हैं, 2600 का स्टॉप लॉस रखना है।
आप इस पर बुलिश हो ना, फिर हमने बाय के स्टैंप लगा दिया सर इस पर आपके कहने पर, और आप ये कह रहे हो कि ठीक है बजट तक रख लो, कोई दिक्कत नहीं है।
यस, बाय बाय कर सकते
यस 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 सर, हमने लगा दिया, बाय के स्टैंप पे लगाई है। आयुष भाई एक शेयर आपसे पता करना है, कल आपको पता है ना सीमेंट वाले, सॉरी पेंट वाली कंपनीज ने दाम बढ़ाए हैं, एशियन पेंट, बर्जर, सिरका और इंडिगो पेंट, सब के सब चले, बाकायदा सब डेज हाई पे थे। आज मैंने उसमें से एक शेयर छाटा है, इंडिगो पेंट्स। मेरे को लगता है ये क्वांटिटी इफेक्ट और अच्छा दिखाएगा, एक बार आप चेक करना। खबर का इंपैक्ट तो कल ही कल में खत्म है, लेकिन एक क्वांटिटी इफेक्ट आज आ सकता है इसमें।
इंडिगो पेंट की बात करें, ये कल के सेशन में अप्रॉक्सीमेटली साढ़े दस टके का रिटर्न दिया है और फिफ्टीन फोर्टी के आसपास क्लोजिंग दिया है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसका जो फिफ्टीन फोर्टी का एक इमीडिएट रेजिस्टेंस पॉइंट था ये वहीं पे क्लोज हुआ है। तो अगर जैसे ही स्टॉक वापस फिफ्टीन फोर्टी के ऊपर निकल के ट्रेड करता है डेफिनेटली इसमें कंटिन्यू हो सकती है रैली। इसमें जो फर्स्ट टारगेट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ सिक्सटीन फोर्टी रुपीज का रहेगा और सिक्सटीन फोर्टी ब्रेक कर रहा है तो सिक्सटीन एटी का जो प्रीवियस है वो अपना वापस टेस्ट करेगा। तो डेफिनेटली फिफ्टीन फोर्टी के ऊपर इसको बाय कीजिएगा।
ठीक है, एक और शेयर भी मेरे को आपसे पता करना है आयुष भाई, आप ही जरा चेक कीजिएगा, वो है गोदरेज इंडस्ट्रीज का शेयर। एक्चुअली क्या है ना, थोड़ा कंजम्पशन कम, डिफेंसिव शेयर्स का इस समय थोड़ा ज़रूरत है और होने भी चाहिए। जरा गोदरेज इंडस्ट्रीज़ को चेक करो, उसमें उतना स्पार्क आया नहीं, हालांकि सेकंड हाफ में इसने अच्छी रिकवरी दिखाई, आप चार्ट पे देख भी रहे होगे, बट फिर भी उतना स्पार्क नहीं। थोड़ा वेट करें क्या, बड़ा पैसा तो बनेगा बट थोड़ा वेट करना पड़ सकता है।
गोदरेज इंडस्ट्रीज की यहाँ पे बात करें तो इसका वीकली चार्ट काफी पॉजिटिव है, एक डबल बॉटम फॉर्मेशन हुआ है और ऑलरेडी उसका ब्रेकआउट आ चुका है। मंथली चार्ट में थोड़ा सा इसमें एक ऊपर के लेवल्स पे एक, एक रेजिस्टेंस टाइप फेस कर रहा है, तो मुझे लगता है इसी रीजन से इसमें इतना अभी तक रैली नहीं आया है। अगर इंट्राडे में बात करें तो एक नाइन थर्टी रुपीज का एक बहुत एक रेजिस्टेंस आ रहा है, बार बार क्लस्टर जो हर बार टेस्ट करता नीचे आता है, तो मुझे लगता है नाइन थर्टी के ऊपर अगर स्टॉक को निकल के ट्रेड करता है तो नाइन थर्टी के ऊपर एक कंडीशनल बाय रखी है इसमें। इसमें जो फर्स्ट टारगेट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो नाइन सेवेंटी फाइव रुपीज का होगा।
मेरे पास और भी हैं, ज़रा मैं उसके बारे में भी पता कर लेता हूँ कि क्या वो भी चलने के लिए तैयार हैं क्या। एक का शिवालिक टेक करके कंपनी है, आ, आप चेक करेंगे किरण सर? जरा प्रोड्यूसर साहब आप भी देख लेना, आपके पास पड़ा है ये शिवालिक का टेक के नाम से कंपनी है, नहीं है? और ठीक है तो फिर छोड़ देते हैं। S B C L sir एक बार आप चेक करोगे, मैं ढूंढ लेता हूँ, यहाँ पे मेरे चार्ट में आ जाएगा। एस बी सी एल के नाम से कोड है सर इसका, एस बी सी एल मिल गया किरण सर आपको ये?
Shivalik Bimetal.
Yes yes yes, यही वाला ही। एक बार देखोगे आप, मैंने भी अपनी स्क्रीन पे दिखा दी, प्रोड्यूसर साहब मेरी स्क्रीन दिखा देना आप, आपको उससे थोड़ा आइडिया लग जाएगा। किरण सर जरा देख के बताइए, बहुत बढ़िया सुंदर प्यारा सा बेस बना हुआ है, चल सकता है क्या शेयर ये? मेरा टारगेट है कम से कम पचास रुपये यहाँ से। और
तो शिवालिक बायोमेटल की अगर हम बात करें तो डेली चार्ट के ऊपर कहीं ना कहीं आपने जैसे बताया एक अच्छा खासा बेस बनाया था, उसका जो रेजिस्टेंस था वो 610 600 के आसपास का था, उसको एक अच्छे वॉल्यूम्स के साथ क्रॉस किया है डेफिनेटली। उसके साथ साथ आप अगर मोमेंटम इंडिकेटर देखोगे तो वहां पे बुलिश रेंज शिफ्ट हुआ है, तो कहीं ना कहीं एक स्ट्रॉन्ग सेटअप है, लॉन्ग करके जा सकते हैं। एक जो पोजिशनल स्टॉप लॉस यहाँ बन रहा है वो 580 का बन रहा है, तो 580 के स्टॉप लॉस के साथ आप नया खरीदारी भी कर सकते हो, डिप में भी बाई कर सकते हो, करंट मार्केट प्राइस से भी बाई करो। 580 का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखो। जिस तरह की ओवरऑल चार्ट पैटर्न है ऊपर में कहीं ना कहीं 670 680 तक के टारगेट आपको डेफिनेटली देखने को मिलेंगे, तो लॉन्ग करके जा सकते हैं।
जैसे जैसे सर बता रहे थे ना वैसे वैसे मैंने आपके लिए ड्रॉ भी कर दिया। लॉन्ग साइड के सर ने परमिशन आपको ग्रांट कर दिया, ये आपको शेयर मिल गया। और प्रोड्यूसर साहब और मेरी वाली स्क्रीन पे दिखा देना, मैंने आपके लिए तीन चीज़ दिखाई है। स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग वाला बेस है, डबल बॉटम बना हुआ है, आप देख रहे होंगे नीचे मैंने आपके लिए मार्क कर दिया। एक अच्छा ब्रेकआउट राउंड का ऑलरेडी हो चुका है, उसको रिट्रेस करके वापस इसी जगह पे सपोर्ट लेगा, इसलिए सर ने 580 का आपको सपोर्ट स्टॉप लॉस दिया है और ये वापस बढ़ते हुए चरम में आएगा। आप देखोगे इसके अंदर ना वॉल्यूम बिल्कुल ड्राई था, देख रहे हो, एक का एक वॉल्यूम आना शुरू हो रहा है। मैं आपके लिए वो भी मार्क कर देता हूँ। ये देखिए, ये इतना बड़ा वॉल्यूम एक साथ किसी ने भरा है और उसके बाद से फिर से वॉल्यूम श्रिंक्ड हो गया, फिर से कोई बड़ा वॉल्यूम इसको उड़ा के लेके जा सकता है। तो थोड़ा सा आप कम वॉल्यूम के साथ ट्रेड करना आप भी, लेकिन ये शेयर काफ़ी अच्छा है एस बी सी एल जो हमने आपके लिए रखा है आपके सामने। छोटा सा हम्म,
बिंदी एक और चीज़ है, शिवालिक बायोमेटल ये जो कंपनी है ना, मल्टी बैगर तो रही है और अभी दो तीन हफ्ते पहले की बात है, जेएम फाइनेंशियल ने इस पर कवरेज भी शुरू किया था सात सौ तीस रुपए के टारगेट के साथ, तो छह सौ रुपए के आसपास के भाव हैं। देखते हैं क्या होता है फिर यहाँ से।
और इसमें वॉल्यूम भी ठीक है, आप देखेंगे तेईस हज़ार तक का वॉल्यूम है, अमूमन वैसे तो ज़्यादा होना चाहिए।
हम्म।
और एक और चीज़ मैंने आपको ये शेयर इसलिए भी छांट के दिखाया, मेरा अपना निजी तौर पर मानना है, चैनल वैनल का नहीं है, मेरा निजी तौर पर मानना है कि जो बड़े शेयर है ना उनके अंदर ऑलरेडी तेज़ी आ चुकी है, वो साइडवेज हो जाएंगे। अभी भी मिड कैप और स्मॉल कैप में वो स्टीम बाकी है, तो आप ना थोड़े आराम आराम से शेयर सारे छांटो और जो कवरेज में है, जिनके पास बजट ओरिएंटेड थीम है, वो सब आपके काम आ जा रहे हैं। एक छोटा
सौदा में हम आपको तमाम खबरों वाले शेयर बता रहे हैं, उस पर भी ट्रेड समझ रहे हैं और वो शेयर्स खास तौर से जहां पर ब्रेकआउट आने की उम्मीद है, वो भी हम जानने की कोशिश कर रहे हैं अपने एक्सपर्ट्स के जरिए। एक और हमारे खास मेहमान रत्नेश गोयल जुड़ गए हैं। रत्नेश जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। बाकी शेयरों के बारे में आपसे पूछेंगे सर, लेकिन पहले आप अपने शेयर बता दीजिए, कहां पर आपका कन्विक्शन है, क्या खरीदना है आज?
Good morning, good morning everyone, सभी दर्शकों को सुप्रभात। uh, दो बाय कॉल रहेंगे। uh, मुझे ऐसा लगता है कि बाजार में कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा जो कल के uh, गिरावट के बाद वापस से स्टेबिलिटी आ सकती है। तो पहला जो मुझे लगता है सन फार्मा, सन फार्मा काफी अच्छा फॉर्मेशन बन रहा है, पूरे फार्मा सेक्टर में काफी अच्छा मोमेंटम दिखाई दे रहा है। सन फार्मा में uh, कल की थोड़ा सा कंसोलिडेशन में वापस तेजी बन सकती है यहाँ पे। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएंगे हम पंद्रह सौ सत्तर रुपए का, जो ऊपर में टारगेट दिखते हो सोलह सौ तीस रुपए तक के टारगेट आते दिख सकते हैं। दूसरा शेयर है प्रोटीन। प्रोटीन में मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं हायर फॉर्मेशन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो प्रोटीन में काफी एक अच्छा यहाँ पे बाइंग दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे इसको ट्रेडिंग के लिहाज से, शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिहाज से भी लिया जा सकता है। तो यहाँ पे चौदह सौ पचास रुपए का स्टॉप लॉस लगा के मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं इसमें जो टारगेट बन सकते हैं वो पंद्रह सौ, जो इसके डाउनवर्ड गैप एरिया वो उसको एटलीस्ट ये टेस्ट, टेस्ट कर सकता है, तो पंद्रह सौ साठ रुपए तक के टारगेट प्रोटीन में बन सकते हैं।
सन फार्मा को खरीदना है, प्रोटीन ई जीओवी इसको खरीदना है और सन फार्मा के लिए टारगेट है सोलह सौ तीस रुपए का। हमारे तीन एक्सपर्ट किरण जानी, देवांग शाह, रत्नेश गोयल, ये तीन लोग बुलिश हैं सन फार्मा को लेकर। तो सोचिए कितनी ज्यादा कन्विक्शन वाली ये कॉल हो सकती है। और कल भी ये शेयर चला है और फार्मा वैसे भी अब फ्लेवर में हम देख रहे हैं। सन फार्मा दिग्गज कंपनी, सोलह सौ रुपए का भाव है। आप किसी के भी रिकमेंडेशन भरोसा कर लीजिए, प्रॉफिट आपको पक्का होगा। सोलह सौ तीस से सोलह सौ साठ तक के टारगेट यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। ये होंगे रत्नेश जी की कॉल। अच्छा, आईआरबी इंफ्रा भी आज फोकस में रहेगा। टोल कलेक्शन के डेटा आए हैं और जो टोल कलेक्शन है वो करीब करीब पैंतीस परसेंट बढ़ा है रेवेन्यू, पाँच सौ सत्रह करोड़ रुपए का आया है। हालांकि आईआरबी इंफ्रा हमने देखा था कि ये अभी अड़सठ वाला जो शेयर अठहत्तर का भी गया था, हाल फिलहाल की ही बात है, बहुत दिनों की बात नहीं है ये, तो अठहत्तर से अड़सठ पर है ये। यहां से ये बताइए आयुष, आप बताइए आईआरबी इंफ्रा क्या करना चाहिए?
आईआरबी इंफ्रा की बात करें तो हमने अपने क्लाइंट्स को भी लोअर लेवल्स पे रिकमेंड किया है। हमारा व्यू काफी बुलिश है आईआरबी पे, चाहे इसका वीकली या मंथली चार्ट देखिए थोड़ा सा कंसोलिडेशन में डेफिनेटली एक इसमें एक अच्छा, एक अच्छा ब्रेकआउट आने की संभावना है। जैसे ही सेवेंटी रुपीज के ऊपर ट्रेड करेगा, इसमें जो फर्स्ट टारगेट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो सेवेंटी एट रुपीज का है। डेफिनेटली आईआरबी इंफ्रा को यहाँ से लिया जा सकता है।
ठीक है, आईआरबी इंफ्रा को लेकर ये भी, लेकिन आज बाजार की जो चाल है काफी हद तक निर्भर करेगी कि IT की चाल किस तरह की रहती है। नतीजों पर पूरा का पूरा फोकस है। टीसीएस के नतीजे आज शाम को आ जाएंगे और आज से शुरू हो जाएगा कारवां पूरा। ये कल एचसीएल टेक पर आगे इन्फोसिस, बाकी कंपनीज के भी नतीजे आएंगे। चूंकि वेटेज के लिहाज से बड़ा क्रूशियल है IT को, अगर आप देखेंगे निफ्टी में टोटल अगर आप देखेंगे तो करीब करीब सोलह परसेंट के आसपास का वेटेज रखता है अकेला IT sector. बैंकिंग के बाद सबसे ज्यादा बैंकिंग का है, करीब उन्नीस बीस परसेंट के आसपास का।
टीसीएस नंबर्स आएँगे कैसे, अनुमान क्या है, बताने के लिए हमारी सहयोगी अनीशा जुड़ गई हैं। अनीशा बताइए, क्या उम्मीदें हैं और फोकस कहां पर होगा?
जी हाँ, टीसीएस के नतीजों की बात करें तो इस बार भी थोड़ा सबड्यूड सेट ही आने वाला है। हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ 1.4 1.5% के आसपास रहेगा। जो बीएसएनएल डील है वो रैंप अप हो रहा है, बस इस क्वार्टर में क्योंकि इलेक्शंस थे, बिलिंग्स थोड़ा स्लो डाउन हो जाता है, उसके चलते शायद बीएसएनएल रैंप अप थोड़ा मॉडरेट हो जाएगा। ओवरऑल फाइनेंशियल सर्विसेज में भी पिकअप अभी तक नहीं दिखा है, तो उसके लिए क्या मैनेजमेंट कमेंट्री है वो भी इंपॉर्टेंट रहेगा। मार्जिन्स इस क्वार्टर uh, कम होंगे on a sequential basis, almost 130 to 150 basis point का इम्पैक्ट आ सकता है, क्योंकि margin is expected to be at 24.7% versus 26% last quarter. Q1 में यूजुअली टीसीएस वेज हाइक देता है अपने एम्प्लॉयज़ को, तो उसका ऑलमोस्ट 150 टू 200 बेसिस पॉइंट का नेगेटिव इम्पैक्ट रहता है। उसको जो ऑफसेट करेगा वो ये है कि कंपनी ने बहुत से एफर्ट्स लिए कॉस्ट को कंट्रोल करने के लिए, यूटिलाइजेशन बेहतर होगा एम्प्लॉयज़ का, तो उसके चलते वो थोड़ा ऑफसेट कर देगा। बॉटम लाइन में भी हम ऑन अ सीक्वेंशियल बेसिस गिरावट देख रहे हैं, क्योंकि इस टाइम शायद एक वन टाइम प्रोविजन कंपनी कर सकती है कुछ लीगल इशू के चलते हुए, तो वो भी एक देखने की बात रहेगी। Deal win momentum overall around 8 to 11 billion dollars के आसपास रहेगा, वही एनालिस्ट मान के चल रहे हैं। और अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स में हमें देखना होगा कि एआई प्रोजेक्ट्स कैसे मूव कर रहे हैं, क्या क्लाइंट स्पेंडिंग बिहेवियर चेंज हुआ है, डिस्क्रिशनरी स्पेंड में पिकअप है क्या, हेडकाउंट डिक्लाइन अरेस्ट हो रहा है, एंड ओवरऑल कमेंट्री क्या रहेगी मैनेजमेंट की, यही इंपॉर्टेंट थिंग्स रहेंगी, because TCS of course first IT company रहेगा अर्निंग्स देने के लिए, एंड उसके चलते बाकी आईटी कंपनीज का भी कॉन्टेक्ट सेट हो जाता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी टीसीएस की अर्निंग्स।
ठीक है अनीशा, बहुत शुक्रिया आपका ये बहुत टाइमली अपडेट बताने के लिए कि क्या अनुमान है टीसीएस के नतीजों को लेकर। हालांकि कल दो परसेंट के आसपास की हमने गिरावट देखी है। हमारे साथ जुड़ गए एक और खास मेहमान, फंडामेंटल एक्सपर्ट हैं सनी अग्रवाल। सनी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। सनी, अगर हम बात करें आईटी stocks की तो देखिए निफ्टी को इन्होंने अंडर परफॉर्म किया है इस साल की बात करें तो, और इन्फोसिस टीसीएस को अगर देखेंगे तो अगर हम साल भर का बारह महीने का भी अवधि रख लें उसमें भी अंडर परफॉर्म ही किया है। अब कुछ चीज़ें पॉजिटिव हो रही हैं, यूएस में इन्फ्लेशन घट रहा है, कहीं ना कहीं एक रेसेशनरी प्रेशर की बातचीत हो रही थी, अब वो बातें भी ये खत्म हो गई। आपको लगता है कि आईटी अब एक स्वीट स्पॉट में है या फिर कुछ चीजें हैं जो अभी भी परेशान कर रही हैं, वहां पर नजर होनी चाहिए?
Yeah, good morning everyone. Thanks for having me on the show. या आईटी सेक्टर की अगर बात करें तो स्पेशली अगर लार्ज कैप आईटी कंपनीज की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि risk reward favourable at a current juncture, और जो की मॉनिटरेबल रहेगा ऑब्वियसली डिमांड एनवायरनमेंट को लेकर रहेगा। अगर आपको याद होगा पिछले क्वार्टर में सभी आईटी कंपनीज ने कहा था कि शॉर्ट टर्म डिमांड एनवायरनमेंट थोड़ा अनसर्टन है। जब मैं शॉर्ट टर्म की बात करता हूं तो डिस्क्रिशनरी स्पेंड की बात होती है तीन से छह महीने के लिहाज से। और एक रिसेंट एक होप थी कि एसेंचर जो कि एक ग्लोबल लीडर है आईटी सर्विसेज में, उन्होंने कहीं ना कहीं अपना एक लोअर एंड ऑफ जो गाइडेंस है बैंड वो थोड़ा रिवाइज करके ऊपर किया था। तो एक होप है कि इस बार शायद जो लार्ज कैप आईटी कंपनीज है जैसे टीसीएस, इंफोसिस, वो भी अपने डिमांड एनवायरनमेंट के आउटलुक को अगर बेहतर करती हैं तो एक काइंड ऑफ एक गुड एक डिसेंट बेट हो सकता है टेन टू फिफ्टीन परसेंट अपमूव के लिए। इसके अलावा जो बाकी के फैक्टर्स है definitely because of salary hike मुझे लगता है कि मार्जिन इस बार थोड़े प्रेशर में रह सकते हैं, which will be partially offset by increase in utilization. तो अल्टीमेटली जो मेन फोकस एरिया रहेगा डिमांड एनवायरनमेंट को लेकर के रहेगा, and any positive commentary on demand environment can lead to a, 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 a temporary rally in large cap IT company. इसके अलावा मुझे लगता है कि जो मिड साइज आईटी कंपनीज है वो डेफिनेटली अर्निंग फ्रंट से आउट परफॉर्म करेगी। कंपनीज लाइक केपीआईटी, परसिस्टेंट, कोफोर्ज, जो मिड साइज आईटी कंपनीज है वहां हम बेहतर अर्निंग ग्रोथ आते हुए देखेंगे। और वहां मुझे लगता है कि जिस तरह से एक जो एक स्पेंडिंग प्रोग्राम है क्लाइंट का, engineering, research, development, electric vehicle, वो जारी रहेगा despite of weak economic scenario in US and Europe. तो वहाँ रिलेटिवली बेहतर ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी लगती है और कहीं भी अगर डीप आता है तो डेफिनेटली जो मिड साइज आईटी कंपनीज है उसमें एक बाय करने का भी मौका मिलेगा।
चलिए आईटी काउंटर्स पे रहेगी नज़र, पर mid cap, mid size IT companies जो हैं जैसे कि परसिस्टेंट और कोफोर्ज, वो फिलहाल सनी को पसंद आ रही हैं। पर आ, कुछ एक और काउंटर्स, किरण एक बार आपसे एसीसी पे राय जानना चाहेंगे। देखिए यहाँ पे एक डबल अपग्रेड ज़रूर आया है नोमुरा की तरफ से, पर कल भी हमने देखा था कि जाते जाते कुछ सीमेंट काउंटर्स एक्शन में ज़रूर आ गए थे। पर ख़ास तौर से एसीसी पे भी बताइए किरण, आज क्या होनी चाहिए लेवल्स जो कि ध्यान में रखने हैं, और साथ ही कोई अन्य सीमेंट काउंटर है जहां पे आपको लग रही है कि स्ट्रेंथ लौटती हुई दिखे और जहां पे ट्रेड ले सकते हैं?
हम बात करें तो एसीसी में आ, हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो इलेक्शन डे का रिजल्ट, मतलब इलेक्शन डे रिजल्ट की बात करें या तो एग्जिट पोल की बात करें, तब जो एक एसीसी ने हाई बनाया था वो 2660 2650 के आसपास था, वो कहीं ना कहीं एक पीक रेजिस्टेंस था। उसके बाद स्टॉक ने दो बार ही उस रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करके लोअर टॉप बनाए, लोअर टॉप बनाए थे। हालांकि अभी उसके ऊपर सस्टेन है, साथ ही साथ ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी है। सो कहीं ना कहीं चार्ट पैटर्न स्ट्रॉन्ग है और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के पॉइंट ऑफ व्यू देखे जाए तो 2550 का आसपास हम सपोर्ट देख रहे हैं और 2550 के आसपास ही उसके 120 और 50 डेज मूविंग एवरेज का सपोर्ट है। तो कहीं ना कहीं लॉन्ग करके जा सकते हैं करंट मार्केट प्राइस से। एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस जो हमें रखना है वो 2550 का रखना है। अगर 2550 का लेवल ब्रेक नहीं होता है तो वापस ये स्टॉक ऊपर में 2800 तक आ सकता है। अगर कोई नया किसी को और एक सीमेंट स्टॉक चाहिए तो मिड कैप सीमेंट स्टॉक एक जो सागर सीमेंट है वो काफी हमें अच्छा लग रहा है। दो सौ तीस, दो सौ चालीस के आसपास हमने रिकमेंड किया था ये। उसके बाद हमने देखा ऊपर में 280 तक के हाइस बनाए हैं सागर सीमेंट ने। वहां से वापस उसने अपने प्रीवियस ब्रेकआउट को रिटेस्ट किया हुआ है। 240 के आसपास की क्लोजिंग है। लॉन्ग करके यहाँ पे भी जा सकते हैं। 220 का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए और ये ऊपर में 300 तक जाने की गुंजाइश रख सकता है। तो सागर सीमेंट एंड एसीसी दोनों बाई कर सकते हैं।
इसी पे भी आप बाय कर सकते हैं, यहाँ पे लेवल्स वॉच आउट करने हैं और थोड़े करेक्शन के बाद अब सागर सीमेंट फिर से अट्रैक्टिव लग रहा है, यहाँ पे आप रखिए नज़र। पर बर्जर पेंट्स, यहाँ पे एक बार आयुष आपसे राय जानना चाहेंगे क्योंकि कल देखिए पेंट से रिलेटेड खबरें आई, पर बर्जर पेंट्स काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है चार्ट्स पे क्योंकि 425 जो है, दो इसका एक, एक रेजिस्टेंस भी रहा है पहले, और साथ ही अगर हम देखें तो कल अच्छा मूव इस काउंटर ने दिखाया, पर कितना भरोसा किया जाए और आज फिर से क्या पेंट काउंटर्स एक्शन में रह सकते हैं?
बजट की बात करें तो डेफिनेटली एक लोअर लेवल से काफी अच्छा रिवर्सल आया है। कल अपने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के ऊपर या उसने वहीं पे क्लोजिंग दी है, तो डेफिनेटली यहाँ से इसमें एक ट्रेड लिया जा सकता है। इसमें जो मैं टारगेट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मिनिमम five forty two, five forty three rupees के रहेंगे। इसमें जो आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है फाइव वन नाइन रुपीज का रहेगा। इनफैक्ट सारे पेंट stocks ने कल काफी अच्छा परफॉर्म किया था, इंडिगो पेंट्स है, बर्जर, एशियन पेंट्स, तो डेफिनेटली पेंट stocks में बने रहना चाहिए, इसमें अच्छा एक मोमेंटम आना सकता है।
आयुष, इसी के साथ हम आपका शुक्रिया भी करना चाहेंगे आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपने स्टॉक कॉल्स भी हमसे साझा करने के लिए। पर जाते जाते आयुष, कोई डिस्क्लेमर जो कि आप देना चाहेंगे आपकी जो भी पिक्स आपने दी थी?
जो भी stocks हमने यहाँ पे डिस्कस किया हमने अपने क्लाइंट्स को रिकमेंड किए हो सकते हैं, लेकिन मेरे या मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में वो नहीं है।
Right, all right Ayush, thank you so much हमारे साथ आज जुड़ने के लिए और समय निकालकर इस चर्चा में पार्टिसिपेट करने के लिए। आ, पर एक और काउंटर जिस पे किरण आपसे राय चाहिए वो है एच डी एफ सी लाइफ। हालांकि लाइफ इंश्योरेंस काउंटर्स में एक अच्छी तेजी ऑलरेडी देख चुके हैं, पर एच डी एफ सी लाइफ फिर से एक बार अटेम्प्ट कर रहा है 640 के ऊपर जाने का। क्या यहाँ पे थोड़े से कूल ऑफ के बाद पार्टिसिपेट करना है, बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपनानी है, या फिर अभी जो है थोड़ा सा इस पे वेट एंड वॉच मूड अपनाएं?
तो जितने भी इंश्योरेंस सेक्टर्स के शेयर्स है वहां पे हम ऑलरेडी एक अच्छा खासा अपमूव देख चुके हैं और कहीं ना कहीं लग रहा है कि यहाँ से भी अपमूव कंटिन्यू हो सकता है। तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ हो गया, एचडीएफसी लाइफ हो गया, एसबीआई लाइफ हो गया, ये तीनों तीन शेयर्स के अंदर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा बॉटम बनने के बाद stock high top high bottom pattern के अंदर है। पर्टिकुलरली एचडीएफसी लाइफ की हम बात करें तो अप्रैल 2024 के आसपास 200 दिन की मूविंग एवरेज को ब्रेक करके नीचे गया था, वहां से वापस ये एक डबल बॉटम पैटर्न बना के 200 दिन की मूविंग एवरेज के ऊपर आया है। प्रीवियसली हमने देखा था 620 630 का रेजिस्टेंस था, अब उसके ऊपर कंफर्टेबली दो दिन से तो क्लोज हो रहा है और मोमेंटम इंडिकेटर भी बुलिश जोन में, तो कोई भी डिप आता है 620 610 तक तो हमें लॉन्ग करना चाहिए। 600 के नीचे का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखिए और जिस तरह के चार्ट पैटर्न है इमीडिएट लेवल पे 660 और जैसे ही 660 का लेवल क्रॉस होता है ऊपर में आप 700 तक के लेवल भी देख सकते हो। तो डेफिनेटली मेरे हिसाब से not only HDFC life but आप आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, एसबीआई लाइफ में भी ध्यान रख सकते हो।
आईसीआईसीआई प्रू और एसबीआई लाइफ यहाँ पे भी ध्यान रखिए। तो देखिए हम आपको बता ही रहे हैं, लगातार बता रहे हैं कि इंश्योरेंस सेक्टर में बजट में जो है एक बड़ा बूस्टर आ सकता है जो कि इंश्योरेंस सेक्टर के लिए होगा। सूत्रों से मिली एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक सरकार इंश्योरेंस सेक्टर में बड़े रिफॉर्म्स की तैयारी कर रही है। आइए इसकी ज्यादा जानकारी लेते हैं। हमारे सहयोगी अनुराग शाह जो कि सेक्टर को क्लोजली ट्रैक करते हैं वो जुड़ चुके हैं। अनुराग, बताइए क्या कुछ खबरें आ सकती हैं इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड इस बार के बजट में?
आने वाले बजट के अंदर इंश्योरेंस सेक्टर को ढेर सारी सौगात मिल सकती है और सबसे महत्वपूर्ण जो है वो इंश्योरेंस सेक्टर का रिफॉर्म, इंश्योरेंस एक्ट के अंदर अमेंडमेंट का जो हमने देखा था कि नवंबर 2022 के अंदर जो ड्राफ्ट बिल आया था उसमें प्रस्तावित था कंपोजिट लाइसेंस, सॉल्वेंसी से जुड़ी हुई फ्लेक्सिबिलिटी, मिनिमम पूंजी की ज़रूरत नई इंश्योरेंस कंपनी को शुरू करने की। तो बजट के अंदर ये देखने को मिल सकता है कि सरकार ये बता सकती है कि इंश्योरेंस एक्ट के अंदर बदलाव करने जा रही है, इसका मेंशन देखने को मिलता है। और उस, उसके बाद जो कंपोजिट लाइसेंस का रास्ता है वो साफ होता हुआ दिखेगा, क्योंकि कंपोजिट लाइसेंस का इंतज़ार जो है इंश्योरेंस कंपनियाँ कर रही है। कंपोजिट लाइसेंस के बाद एक ही इंश्योरेंस कंपनी लाइफ इंश्योरेंस के प्रोडक्ट बेच पाएगी, हेल्थ इंश्योरेंस के प्रोडक्ट बेच पाएगी, जनरल इंश्योरेंस के प्रोडक्ट बेच पाएगी। एलआईसी ने पिछली अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस, रिजल्ट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि वो कंपोजिट लाइसेंस का इंतजार कर रहे हैं और उन्हें उम्मीद है कि नई सरकार के बनने के बाद कंपोजिट लाइसेंस वास्तविकता हो जाएगी और वो हेल्थ इंश्योरेंस के कारोबार में उतरना चाहेंगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण ऐलान बजट में होते हुए दिख सकता है इंश्योरेंस सेक्टर के रिफॉर्म के तौर पे। दूसरा ऐलान जो है, जब क्योंकि लंबे वक्त से इंश्योरेंस कंपनियों के मांग है कि जो होम इंश्योरेंस का प्रीमियम दिया जाता है उस पे डिडक्शन मिले, तो वो इस बार सेक्शन 24 बी के अंतर्गत होते हुए दिख सकता है, क्योंकि जिस तरह से प्राकृतिक आपदाएं या बाढ़ से नुकसान हो रहा है, प्रॉपर्टी का नुकसान हो रहा है और राज्य सरकार केंद्र सरकार को ऊपर भार बढ़ रहा है, तो इंश्योरेंस के माध्यम से उसे पाटा जा सकता है। तीसरा जो ऐलान Ayushman Bharat health insurance scheme के स्कोप बढ़ाने से जुड़े हुए, जिसमें 70 साल से ज़्यादा जो सीनियर सिटीजन हैं उनका कवरेज किया जाएगा। और ये भारतीय जनता पार्टी ने अपने लोकसभा मैनिफेस्टो में भी वादा किया था कि सभी सीनियर सिटीजन जो है 70 साल से ऊपर के उनको कवरेज दिया जाएगा Ayushman Bharat health insurance scheme में। और चौथा मेंशन हो सकता है कि जो नेशनल हेल्थ क्लेम एक्सचेंज है उसकी शुरुआत को लेकर सरकार।
दो चार शेयर पता कर ही लेते हैं क्योंकि सारे शेयर्स पे तो राय लेना इस समय थोड़ा मुश्किल है। खबर पूरे सेक्टर के रिगार्डिंग है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के बारे में एक बार जरा पता कर लेते हैं। एक बार जरा आप चेक करेंगे किरण सर, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल इसका चार्ट आपको कैसे दिख रहा है?
सो जैसे जस्ट हमने बात की कि इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर हमें काफी अच्छी एक तेजी लग रही है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें तो एक inverted head and shoulder pattern breakout के बाद रिटेस्ट करके स्टॉक सक्सेसफुली अब high top high bottom pattern के अंदर ट्रेड कर रहे हैं। तो इमीडिएट लेवल पे अगर आप देखोगे तो 630 का एक बेस्ट क्लस्टर सपोर्ट है, तो 630 के नीचे का आप स्टॉप लॉस रख के करंट market प्राइस से लॉन्ग कीजिए। ऊपर में ये स्टॉक वापस 700 तक जा सकता है, ऐसा हमें लगता है।
ठीक है, एक बार आपने पहले भी बता दिया था, उसके लिए शुक्रिया वापस से इसको नोटिस करवाने के लिए सर। अब मेरी थोड़ी गलती हो गई, मैंने आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल आपसे वापस पूछ लिया, मैं दूसरा शेयर भी पूछ सकता था, लेकिन कोई बात नहीं, पक्का हो गया, इससे थोड़ा और आइडिया लग गया। और रत्नेश जी भी हमारे साथ हैं और सनी अग्रवाल है, इनसे मेरी अभी पहली बार मुलाकात होगी इस शो के अंदर। आ, मेरे पास ना आज फिर से शेयर्स थोड़े लिमिटेड हैं, बट मैं थोड़ा पूछने की कोशिश तो कर रहा हूँ कि भाई कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे है। एक जरा टाइटन लेके आइए रत्नेश सर, मेरा ना मन कर रहा है कि टाइटन को ना एक बार हेज करके रखें, ये शॉर्ट भी कर सकते हैं क्या? एक बार ज़रा आप चेक करना, टाइटन को शॉर्ट कर सकते हैं क्या? अगर आप शॉर्ट करने की अनुमति दोगे ना तभी हम इसको हेज में डालेंगे, नहीं तो शॉर्ट नहीं करेंगे फिर।
डिम्पी जी, एक टाइटन में थोड़ा सा करेक्शन हो चुका है अभी अपने डाउनवर्ड गैप एरिया के आसपास में, यहाँ पे आगे थोड़ा सप्लाई है, पर अभी सब स्ट्रक्चर अभी वापस से नया फ्रेश यहाँ पे मेरे को नहीं दिख रहा है कि शॉर्ट यहाँ पे करना चाहिए, क्योंकि नीचे में इसको काफी सपोर्ट मिल सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं पे शॉर्ट करना है इसको 3180 का लेवल टूटने का हमको वेट करना पड़ेगा, उसके नीचे ही हमको फिर शॉर्ट पोजीशन इसमें बनानी पड़ेगी, जो फिर टारगेट इसको लेके आएगा 3130 का, वो फिर स्टॉप लॉस लगाएंगे हम वहाँ पे, जहाँ पे अगर 3180 के नीचे करेंगे 3220 का, पर थोड़ा सा वेट करेंगे, 3180 के नीचे जाएगा, थोड़ी शॉर्ट पोजीशन इसमें मेरे हिसाब से बनानी तो।
Surat city police.
फिर शॉर्ट का आप इसको मना कर रहे हो ना, तो हम इसको अवॉइड की कैटेगरी में डाल देते हैं, भाई इसको अवॉइड कर दो। मैंने शॉर्ट पूछा था, सर ने मना कर दिया, अवॉइड की स्टैंप लगा दो। बाय बाय अभी हम देखेंगे नहीं अपने हिसाब से, लेकिन इस पर अवॉइड की स्टैंप लगाओ। एक शेयर मेरे को शायद लग रहा है जिसको आप मना नहीं करोगे सर, वो मेरे को मिल गया वो शेयर, वो है मैंगलोर केमिकल्स के नाम से एक शेयर है, मैंगलोर केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स के नाम से एक शेयर है। सर एक बार आप सर्च करना, प्रोड्यूसर साहब जरा फायर कीजिएगा। उस शेयर की कीमत है एक सौ बत्तीस रुपये के आसपास, ये सी भलाई मैंगलोर केमिकल्स। देख लिया रत्नेश सर, आ गया आपके टर्मिनल पे।
तो मैंगलोर केमिकल इसमें यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है काफी अच्छे सपोर्ट लेवल पे यहाँ पे आ चुका है ये, इसमें तेजी चलने के बाद में कंसोलिडेशन हुआ तो वापस सपोर्ट लेवल पे लिया, पहले इसने सपोर्ट लिया, तो एक सौ पच्चीस रुपए के स्टॉप लॉस यहाँ पे करना चाहिए, जो ऊपर में पहले जो टारगेट बनेगा एक सौ अड़तीस, एक सौ उनचालीस, और उसके बाद में फिर जो टारगेट बन सकते हैं, नई तेजी चालू होगी एक सौ चालीस रुपए के बाद में डिम्पी जी इसको बड़े टारगेट बनेंगे फिर एक सौ साठ रुपए तक के लिए।
हम्म।
तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में इसमें बिल्कुल करे, करी जा सकती है।
इसके पीछे मैं रीज़न रीज़न भी बता देता हूँ। असल में क्या है ना कि ये सारे के सारे ना बजट ओरिएंटेड stocks हैं, इनमें अगर कहीं भी कोई भी प्लेसमेंट होगी ना शेयर 20-30 परसेंट फिर देखेंगे भी नहीं। और आपने देखा है इससे पहले वाले भी कई शेयर्स के अंदर भी ये जो small ticket size thematic share खासकर कॉमोडिटी प्ले रखते हैं, इन शेयर्स के अंदर जैसी बाइंग आएगी फिर ये उड़ाते हुए चलेंगे। सनी अग्रवाल से क्वेश्चन मैं इसी थेमेटिक चीज़ पे पता कर लेता हूँ। सनी सर, एक बार शुगर वाली कंपनीज पर आपका टेक क्या है? हमारा ऐसा मानना है, काफ़ी सारे लोग ये कह सकते हैं कि शेयर चल चुके हैं, मेरा मानना है कि कुछ नहीं चले सर अभी तो, अभी तो इनके दिन फिरने शुरू भी नहीं हुए एथिकली देखा जाए तो। अब आप ये सोच के देखो ना कि इनको पास अगर एक्सपोर्ट्स की छूट आ गई थर्टी परसेंट की तो सोने पे सुहागा है। मेरे को कल विश्वमोहन बता रहे थे दस रुपये का फ़र्क है, इंडिया में जो शुगर बिक रही है थर्टी नाइन की, वहाँ विदेश में बिकती है फोर्टी नाइन रुपीज़ की, दस रुपये का फ़र्क है। अगर इनको बाहर थर्टी परसेंट माल बेचने के लिए अनुमति दे दे, फिर एथेनॉल है, फिर सारी की सारी कंपनीज का शुगर के कोई पेंडिंग नहीं बचा हुआ। इस बार जो बारिश हो रही है वो अच्छी हो रही है, जो अक्टूबर में सोइंग होगी बहुत बढ़िया बम्पर क्रॉप लाएगी, कॉस्टिंग प्रेशर कम हो जाएगा। तो बहुत सारी चीज़ें मेरे को फेवरेबल पता लगी, जरा आप देखो सर।
या गुड मॉर्निंग डिम्पी जी। आ, मुझे लगता है कि यस, आपका पॉइंट काफी वैलिड है कि अगर एक्सपोर्ट ओपन कर दिया जाता है, एक्सपोर्ट का कोटा बढ़ाया जाता है, तो जो एक सरप्लस शुगर जो है कंट्री में तीन से चार मिलियन टन डेफिनेटली वहाँ कहीं ना कहीं स्कोप बनेगा एडिशनल इनकम बनाने का शुगर कंपनीज के लिए। द मेन ड्राइवर जो मुझे लगता है कि अभी भी इथेनॉल का है entire sugar and non sugar play में, जहाँ गवर्नमेंट का जो फोकस है ब्लेंडिंग रेशियो बढ़ा करके पंद्रह से बीस और बीस से पच्चीस करने का है। और इन इनके जो नए साल के टेंडर होते हैं वो शुगर ईयर ही फॉलो करते हैं। तो अगर आप देखेंगे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, उनके जो नए टेंडर हैं वो अक्टूबर नवंबर में ही आएंगे फिर से। तो इथेनॉल स्टोरी को लेकर के डेफिनेटली मैं पॉजिटिव रहना चाहूंगा। और एट द सेम टाइम मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट की स्कीम्स है सपोर्टिव रहेगी, क्योंकि UP and Maharashtra are the two state जहाँ थोड़ा सा सेटबैक रहा था, पॉलिटिकल सेटबैक की अगर मैं बात करूं तो ये दो स्टेट को कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली सपोर्ट करने के लिए शुगर जो फार्मर्स हैं उन्हें कहीं ना कहीं एक इनकरेज किया जाएगा, इधर in the form of increase in MSP और फॉर द शुगर या बेटर इथेनॉल सोर्सिंग या बेटर इथेनॉल रियलाइजेशन के तौर पे। तो शुगर सेक्टर में यस, जहाँ इथेनॉल की कैपेसिटी बढ़ी है, प्लेयर्स लाइक बलरामपुर, त्रिवेणी जो टॉप की कंपनी है, EID Parry again south based player, ये दो तीन प्लेयर है जो मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिहाज से पोर्टफोलियो में लिए जा सकते हैं।
ठीक है सर, आपने बोल दिया, हमने नोटिस कर लिया। आप ये कह रहे हैं कि ठीक है शुगर stock के अंदर काफ़ी दम है। एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, इसमें ना आप छोटे शेयरों के साथ मत जाना। छोटे शेयर कहने का मतलब जिसमें वॉल्यूम कम हो, जिसके प्राइस एक्शन कभी ना आया हो, अभी जो अभी एक्सपेंशन कर रहे हों। बहुत सारी ऐसी है सदर्न बेस्ड कंपनीज भी है, मैं उसका भी नाम नहीं रिकॉल हो पा रहा, नहीं तो मैं आपको फायर करके भी दिखाता। वो सारे शेयर्स ऐसे हैं ना अभी जो चले हुए नहीं है। तो अपना जो ट्रेंडिंग stocks है ना शुगर के, उसी में ही रहना।
एक्सपेरिमेंट नहीं करना फालतू का इसके अंदर, ठीक। तो ये सारे के सारे शेयर्स पे मोटा मोटी सर ने आपको राय भी दे दी। एफ एंड ओ का एक शेयर बलरामपुर चीनी है, ये आपको नोटिस है ही। प्रशांत सावंत भी हमारे साथ जुड़ गए हैं स्क्रीन पर, एक बार मैं उनको भी दिखा देता हूँ आपको। उनके पास चलेंगे, कुछ ट्रेड पता करेंगे, वो आपको अपने ट्रेड बताएंगे। लेकिन उससे पहले मैं एक काम और करता हूँ, अपने सहयोगी शरद को भी जोड़ लेता हूँ ताकि वो नौ के नवरत्न शेयर आपको बता दें। Prashant ji good morning sir, अभी आ रहे हैं बस आपके पास एक ही मिनट के अंदर। पहले एक बार आप भी सुन लीजिए, मैं भी सुन लेता हूँ। नौ बजे के कौन कौन से इंपॉर्टेंट नौ शेयर हैं। शरद जी बताएं आप।
जी बिल्कुल, सबसे पहले ग्लेनमार्क लाइफ साइंस फोकस में रहेगा। यहाँ पे उनके प्रमोटर ग्लेनमार्क फार्मा 7.84% स्टेक की बिकवाली कर सकते हैं ऑफर फॉर सेल के जरिए। फ्लोर प्राइस आठ सौ दस रुपये का है, यानी कि आठ परसेंट डिस्काउंट पे। लेकिन याद रखिए रिटेल निवेशक जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं कल, क्योंकि आज जो है नॉन रिटेल के लिए खुला है ये ओ एफ एस। डिलीवरी में भी कल हमने देखा कनाडा पेंशन फंड ने जो है कंप्लीट एग्जिट लिया था और लगभग नौ सौ दस करोड़ की बिकवाली की थी। लेकिन जो अब्जॉर्प्शन आई है, बायर्स के लिस्ट आए हैं, वहाँ पे फिडिलिटी आता है और दुनिया का सबसे बड़ा एसेट मैनेजर ब्लैक रॉक भी जो है उनके नाम दिखते हैं बायर के लिस्ट में। केसोराम इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो largely weak set of numbers आए हैं, यहाँ पे रेवेन्यू में भी गिरावट आई है और लॉसेज जो है वो बढ़ गई है, तो कमज़ोर नतीजे केसोराम इंडस्ट्रीज से देखने मिला है। वही अगर सुला विनयार्ड्स की बात करें तो ओवरऑल जो नेट रेवेन्यू है वो लगभग दस परसेंट बढ़ा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और जो हाईएस्ट एवर एनुअल रेवेन्यू है उन्होंने रिकॉर्ड किया है, क्योंकि क्यू वन में जो थे बहुत सारे दिन में ड्राई डेज थे, इलेक्शंस थे, हीट वेव थे, उसके बावजूद। और इम्पॉर्टेंटली कंपनी ने कहा कि वो बॉटलिंग स्टार्ट करने वाले एक यूनिट का महाराष्ट्र में, जो नए अक्वायर्ड एन डी वाइन से उसके थ्रू। आई आर बी इंफ्रा की टोल रेवेन्यू बहुत अच्छी आई है जून के महीने में, लगभग पैंतीस परसेंट का साल दर साल ग्रोथ आया है और इसमें याद रखिए चार या पाँच महीने बाद एक टोल हाइक का भी इम्पैक्ट है। अवंती फीड्स और बाकी सारे जो श्रिम्प stocks है वो भी आज फोकस में रहेंगे। यहाँ पे रिपोर्ट्स आ रही है कि जो सी फूड एक्सपोर्टर्स हैं उनको जो है ओवरऑल ग्लोबल डिमांड में इशू हो सकता है, क्योंकि जो शिप की जो फ्रेट रेट्स है वो पाँच गुना बढ़ चुकी हैं अगर आप बात करें श्रिम्प एक्सपोर्ट्स को लेके। और जो बाज़ार को देखना है स्पेशली जो फ्रेट कॉस्ट को लेके है, क्योंकि यूएस टैरिफ चाइना पे लगाने वाली एक अगस्त से, तो उसका भी इम्पैक्ट जो है ग्लोबल फ्रेट इंडस्ट्री में पड़ रहा है। जो ओवरऑल इम्पैक्ट आ रहा है, जो एक्सपोर्ट रिलेटेड थीम्स है भारत के, उनको इम्पैक्ट पड़ रहा है कॉस्टिंग को लेके। हमारा आठवां स्टॉक है बिग बोल्ड ब्रोकरेज में नोमुरा अंबुजा सीमेंट पे है, अपग्रेड कर दिया बाई पे, पहले ये रिड्यूस था और टारगेट प्राइस बढ़ा दिया है, पाँच सौ से बढ़ा के कर दिया है सात सौ अस्सी रुपये प्रति शेयर, यानी कि पचास परसेंट से ज़्यादा का अपसाइड पोटेंशियल करंट लेवल से। अब वो कह रहे हैं कि वॉल्यूम ग्रोथ जो है स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री में देखने मिल रही है और एक इनऑर्गेनिक एक्सपेंशन पॉसिबल है आगे जाते हुए, तो बहुत एक बुलिश नज़रिया अंबुजा सीमेंट के लिए नोमुरा ने रखा है। हमारा आखिरी स्टॉक हमारा खबर वाला stock ये है रेमंड। रेमंड फोकस में रहने वाला है। उनकी जो रियल एस्टेट आर्म है उनकी जेवी अनाउंस हो सकती है अगले एक महीने में अगस्त तक, और ये मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन का रहेगा। चैनल चेक सजेस्ट करे कि जो ग्रॉस डेवलपमेंट वैल्यू है, जो सेल्स वैल्यू होता है, वो लगभग 1600 लेके 1700 करोड़ रुपए का रहेगा। और पिछले छः महीने में रेमंड की जो रियल्टी आर्म है ऑलरेडी 5000 करोड़ के बुकिंग्स कर चुके हैं। आगे के दो अहम ट्रिगर यही हैं कि सबसे पहले जो लैंड मोनेटाइजेशन थाने के पार्सल में देखने मिल सकता है, और ओवरऑल कंपनी मैनेजमेंट कॉनकॉल ने भी कहा था कि लगभग 20 परसेंट का प्री सेल्स ग्रोथ और 20 परसेंट का मार्जिन आगे जाते हुए रह सकता है।
ये नौ के नौ शेयर फोकस में रहेंगे। रेमंड के लिए ट्रिगर ये भी है कि आज से शेयर ये एक्स डी मर्जर ट्रेड करेगा और आज से लाइफस्टाइल कारोबार अलग हो जाएगा, फिर उसकी अलग से लिस्टिंग करवाएगी कंपनी। लेकिन बाजार की प्री ओपन लेवल सेटल हो गए हैं। आप देखिए इस वक्त Nifty आपको बहत्तर अंक ऊपर सेटल होते हुए दिखेगा, चौबीस हज़ार चार सौ के आसपास। Nifty Bank की बात करें तो कल की गिरावट के बाद कल चार सौ अंकों के आसपास की गिरावट रही, एक सौ सत्ताईस अंक फिलहाल ये ऊपर दिख रहा है। अच्छा, कुछ शेयर आप फोकस में आज जरूर रखिएगा। एक तो टीसीएस कल कमजोर रहा, आज बाजार बंद होने के बाद नंबर आएंगे तो ये फोकस में रहेगा। महिंद्रा एंड महिंद्रा शायद थोड़ा सा बाउंस बैक दिखाए क्योंकि कल साढ़े छः सात परसेंट के आसपास की गिरावट आई है और ब्रोकरेजेस ये कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं है एमएनएम को लेकर। बाकी ट्रैक्टर डिवीजन हो गया या फिर थार हो गई, बाकी गाड़ियां हो गई, वो पुश देंगी एमएनएम को, ये फोकस में रहेगा। मारुति कल नया रिकॉर्ड हाई बनाया, नया रिकॉर्ड बना के करीब चार परसेंट शेयर नीचे आया था। आज देखते हैं मारुति की चाल क्या होती है। कल लाल निशान में जाके बंद हुआ नया रिकॉर्ड बनाने के बाद, ऊपरी स्तरों से चार सौ, चार परसेंट गिरा था। और इसके अलावा पेंट शेयर, पेंट कंपनियों की दाम बढ़ाने की खबरें आई थी। हमने देखा था कि एशियन पेंट्स हो, बर्जर हो, नेरोलेक हो या फिर इंडिगो पेंट हो, ये सारे के सारे शेयर कल बहुत तूफानी रफ्तार से चले थे। खासतौर से इंडिगो पेंट जिस पर हम सुबह के सत्र में अभी चर्चा कर भी रहे थे, यहाँ पर आपके लिए नजर जरूर होनी चाहिए। और टीसीएस के साथ साथ बाकी भी आईटी शेयर फोकस में रहेंगे। एक और एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ गए हैं, प्रशांत सावंत। प्रशांत, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। शुरुआत करेंगे आपके शेयरों से। बताइए सर, कहां पर आपका फोकस है, क्या खरीदेंगे आप आज?
Abhishek ji good morning, good morning to the panel. तो मेरा फर्स्ट पिक होगा एचयूएल। यहाँ पे मुझे लग रहा है काफी दिनों से जो अंडर परफॉर्मेंस रहा था, अब एक अच्छी मूव मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। सो मैं स्टॉप लॉस रखूंगा 2570, 2570 स्पॉट और टारगेट मेरा होगा 2675, 2675 से लेके 2700। और नेक्स्ट पिक होगा सीमेंट में जो टॉप पिक होगी वो होगी अल्ट्राटेक सीमेंट। यहाँ पे 11500 स्पॉट के जस्ट नीचे स्टॉप लॉस रख के टारगेट मेरा होगा 11950 से लेके 12000।
ठीक है, तो दो मिनट के बाद market खुल जाएगा, देखते हैं क्या होता है आज। और कुछ कुछ stocks पे आप ध्यान रखिएगा। मैं फिर से बोलूँगा, थोड़ा आप इंडाइसिस को लेकर उतने ज़्यादा एग्रेसिव होने की ज़रूरत नहीं है। ये बहत्तर पॉइंट ऊपर है, ये क्या कल के फॉल को खा जाएगा, निकल जाएगा, इनगल्फ कर जाएगा, देखते हैं। मेरे हिसाब से क्वांटिटी इफेक्ट आना चाहिए। और वैसे भी अगर आप, चलो ठीक है, मैं कह रहा हूँ बहत्तर पॉइंट खुल भी रहे हैं, तो आप खुल भी तो रेजिस्टेंस में रहे हो, आप चौबीस हज़ार चार सौ, साढ़े चार सौ का तो रेजिस्टेंस है। देखते हैं फिर क्या होता है। रेजिस्टेंस पार होने पर ही और तेज़ी market के अंदर आएगी, नहीं तो ये वापस रेजिस्टेंस पक्के खड़े रहेंगे। एक कुल मिला के थोड़ी सी अच्छी चीज़ ये हुई है कि एफ आई थोड़े से नीचे आए हैं चार परसेंट के आसपास। आज जो market के टॉप गेनर बनने जा रहे हैं, मैं आपके स्क्रीन पर दिखाता हूँ, उसमें शेयर है हिंडाल्को, उसमें है टाटा स्टील। ध्यान दिया होगा कल आपने, कल मेटल के शेयर सारे नीचे थे, आज ग्लोबली सेटअप ठीक होने की वजह से मेटल के शेयर वापस से फिर से ऊपर आ रहे हैं। ठीक, एक शेयर आपको एम एंड एम भी दिखेगा, कल बहुत तेज़ी से टूटा, आज थोड़ा संभलने की कोशिश करेगा शुरुआत में। टेक महिंद्रा और ग्रासिम दो और शेयर हैं जो आधे आधे परसेंट ऊपर है। कुल मिला के कहने की मेरी मतलब ये है कि मेरे को कोई भी बड़ा एक एक्साइटमेंट वाला शेयर नहीं है, हर किसी के अपने रीजंस हैं, कुछ पुल बैक वाले हैं तो कुछ सेक्टोरियली हैं, लेकिन ऐसा कोई शेयर नहीं जिससे कहे कि हाँ मैं खड़ा हूँ जी, मैं लीडर बन के सामने आऊँगा और मैं सारे के सारे बाज़ार को ऊपर ले जाऊँगा। उसमें रिलायंस नहीं है, एल एन टी नहीं है, H D F C bank नहीं है, टी सी एस नहीं है, इन्फोसिस नहीं है। ये पांचों शेयर मेरी स्क्रीन से भी वो मिसिंग है। दूसरा पॉइंट, I T C हल्का सा कमज़ोर है, H D F C bank हल्का सा कमज़ोर खोलेंगे और साथ ही टाटा कंज्यूमर्स और अल्ट्राटेक सीमेंट भी हल्का हल्का सा कमज़ोर खुलेगा। बड़े शेयरों के साथ साथ मैं कुछ मैं और छोटे शेयर्स के बारे में आपको अगर थोड़ा नोटिस कराऊं तो आज येस बैंक थोड़ी खबर का इम्पैक्ट है, साढ़े चार परसेंट ऊपर। आर वी एन एल और कोचिन शिपयार्ड ये थोड़े थोड़े ऊपर खुल रहे हैं, साढ़े चार परसेंट खबर के हिसाब से येस बैंक कुछ नहीं खुल रहा, इतना तो वैसे ही खुल जाता है बिना खबर के, अगर market थोड़ा भी ठीक हो तो तीन परसेंट तो वैसे ही मिल जाता है येस बैंक में। चलिए देखते हैं, market ओपन हुआ बहत्तर पॉइंट, फिर अड़सठ पॉइंट अब आपको दिख रहे हैं, अब चौवन पॉइंट आपको दिख रहे हैं, अब अड़तीस पॉइंट आपको दिखे, तो आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। चौदह सौ शेयर एडवांसेस के साथ है, एडवांस डिक्लाइन ठीक रहा है, चाहे कल भले बाजार गिर भी रहा था ना, तब भी एडवांस डिक्लाइन के अंदर कोई खास बड़ी दिक्कत नहीं थी। Nifty के अंदर सिर्फ सवा सौ पॉइंट की भी बढ़त बाकी रहेगी। Bank Nifty के अंदर बावन हज़ार तीन सौ के आसपास है। ध्यान दीजिएगा, सपोर्ट एरिया, एंटर का एरिया Bank Nifty पर कम से कम बावन हज़ार के आसपास बनता है। उससे पहले जो आप ले रहे हैं आप अपने हिसाब से लीजिएगा, हम बावन हज़ार से पहले कुछ सोचेंगे नहीं, ठीक है। और मैं चौबीस हज़ार से पहले कुछ Nifty में भी नहीं सोचूंगा, देखते हैं क्या होता है। अभी तो इक्यावन पॉइंट की बढ़त के साथ Nifty आपको ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, एडवांस डिक्लाइन ठीक है। आ जाते हैं शेयर्स पे, इंडेक्स में कुछ बोलने वाला नहीं है आज। पहले पांचों शेयर जरा दिखाना, टीसीएस दिखाइए, इन्फोसिस दिखाइए। टीसीएस क्योंकि आज शाम को उसके नंबर आएंगे, हल्का फुल्का तेज है। इन्फोसिस के अंदर दो ढाई रुपए की गिरावट है। रिलायंस इंडस्ट्रीज मामूली सी पाँच रुपए की बढ़त के साथ खुला है। H D F C bank पे दिखा दो, फिर उसके बाद एच भी दिखा देना। H D F C bank छः रुपये नीचे है। आखिरकार आ ही गया ये सोलह सौ पंद्रह, ये करीब करीब अट्ठारह सौ शेयर पहुंच गया था, आपको ध्यान है, और ये वापस से सोलह सौ बीस के आसपास आ गया ये share H D F C bank. देखते ही देखते देखिए क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो ध्यान रखिएगा, बाजार हमेशा सीढ़ियों के साथ चढ़ता और उतरता लिफ्ट से है। कोई भी शेयर की, किसी की भी शेयर की गिरावट देखेंगे बहुत फास्ट और बहुत रिग्रेसली आती है। एच यू एल अगर आप देखें ऑलमोस्ट फ्लैट है। तो मेरे पास सिर्फ एक टी सी एस को छोड़ के, निजी टी सी एस को छोड़ के या हल्का फुल्का रिलायंस को छोड़ के मेरे को बाजार की हेल्प करने में जो बड़े शेयरों की रिक्वायरमेंट होती है वो भी थोड़ी एबसेंट दिख रही है। इसलिए मेरा कोई एग्रेशन नहीं है, कोई डिप्रेशन नहीं है market के अंदर। मैं शांति से बैठा हूँ और मैं वेट करता रहूँगा अपने लेवल्स के लिए। आएंगे आएंगे, नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं, मैं छोड़ सकता हूँ। दूसरा पॉइंट है इंडिया विक्स। इंडिया विक्स इस समय बिल्कुल फ्लैट है, इसमें अभी नोटिस ना कीजिएगा, पंद्रह मिनट के बाद आप इसको नोटिस कीजिएगा, ये आपको थोड़ा और अच्छे से होता हुआ दिखेगा। आ, आज कुछ और शेयर्स जो थोड़ा शुरुआत में चल रहे हैं, जरा मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। पहले मैं जरा दो सौ वाली कैटेगरी में जा रहा हूँ, वहाँ पे मेरे को अच्छे शेयर्स मिल जाएंगे। येस बैंक तो ऑलरेडी आपने देख ही लिया होगा, पाँच परसेंट अभी ऊपर है। R V N L, Mazagon Dock, Ambuja cement और ए सी सी। ए सी सी और अंबुजा सीमेंट शुरुआत में बिना कुछ खास बड़ी खबर के आ रहे हैं। थोड़ा सीमेंट पे आज ध्यान रखा जाए, ये दोनों ही शेयर्स चला सकते हैं, ना केवल सेंटिमेंट अपने market के भी सेंटिमेंट्स को भी ठीक करेंगे। इनके अंदर शुरुआती बड़ी अच्छी बढ़त है। मैंने भी डेरिवेटिव चेक नहीं किया, बट मैं वो भी चेक करके थोड़ी देर में आपको नोटिस करवा दूंगा। टाटा एलेक्सी नंबर्स खराब लाओगे तो पनिशमेंट मिलेगी, दो परसेंट नीचे है। टी आई इंडस्ट्रीज़ नीचे है, साथ ही लोढ़ा भी डेढ़ परसेंट नीचे है, मदरसन्स भी करीब डेढ़ से दो परसेंट नीचे है। आज खुलते जिन शेयरों ने साल का हाई टेस्ट किया उसमें Zydus life sciences, Britannia, Federal Bank और आर वी एन एल हैं। कुल मिला के market में आज मेरे को स्लाइटली मेटल्स का थोड़ा बहुत मूव दिख रहा है तो दिख रहा है। market के अंदर मेरे को एज सच कोई बढ़त नहीं दिख रही है। एक बार जरा निफ्टी का आईटी इंडेक्स दिखाना स्क्रीन पे, निफ्टी का आईटी इंडेक्स दिखा दो। मैं एक एक शेयर कैसे देखूंगा पता भी नहीं चलेगा, आपको भी नहीं दिखा पाऊंगा जल्दी जल्दी, इसलिए आईटी इंडेक्स टोटल में देख लेते हैं समग्रता में। इंफ्रा नहीं बॉस, आईटी यस आधा परसेंट ऊपर है, उतना भी खराब नहीं है। हाँ, तो आईटी की बड़ी इंपॉर्टेंस है, जिसे मैंने आपको शुरुआत में कहा, यही बाजार को थोड़ा और वीक करेगा और यही बाजार को कल के हल्की सी जो दबाव आया है उससे बाहर भी निकालने की कैपेसिटी रखता है। तो आज आईटी रिग्रेसली ट्रेड करो या ना करो, वॉच जरूर करो, ये आज का लेसन है market के अंदर। फिलहाल करीब तैंतालीस पॉइंट की बढ़त है, Nifty Bank में सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट की बढ़त है। देखते हैं क्या होता है। शुरुआती टिकाने के बाद जो हाई बना उसको अभी तक तो market ने ब्रेक नहीं किया। ये हीट मैप आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहेगा और इसके अंदर आप देखेंगे लास्ट के दो काउंटर्स हैं, एक अल्ट्राटेक सीमेंट आधा परसेंट नीचे, लेकिन एसीसी अंबुजा ने सुबह से कमान संभाल रखे। थोड़ा स्पेसिफिक हो जाइएगा, बहुत सारे लोग इसको नोटिस भी करेंगे, देख भी रहे होंगे, अपनी अपनी शीट्स में कैलकुलेट भी कर रहे होंगे। टीसीएस सबसे ऊपर है, आज रिजल्ट्स का डे है, उससे पहले चलने की कोशिश और बाजार को संभालने की कोशिश। टाटा स्टील ये दूसरा टाटा कंपनी, तीसरी टाटा कंपनी टाइटन है।
आज हमने पता किया था, रत्नेश जी ने उन्होंने मना कर दिया शॉर्ट करने के लिए। देखिए बच गए आप, हमारी कैलकुलेशंस गलत हो सकती थी। हिंडाल्को और ये शेयर भी आज वापस से ऊपर दिख रहा है और बैंकिंग का दिग्गज एसबीआई भी मेरे को स्क्रीन पे दिख रहा है। छोटे मझोले शेयर्स आपकी स्क्रीन पर आएंगे, फिर उसके बाद हम फिर ट्रेड लेना शुरू कर देंगे।
बिल्कुल, तो बाजार में शुरुआत मजबूती के साथ ही हुई है, हालांकि ऊपरी स्तरों से थोड़ा थोड़ा सा हम देख रहे हैं कि प्रेशर भी है, लेकिन डिम्पी आप जिक्र कर रहे थे अंबुजा सीमेंट का, नोमुरा का डबल अपग्रेड आया है और इसके चलते शेयर चल रहा है। टारगेट प्राइस को छप्पन परसेंट इंक्रीज किया है और ये Nifty के टॉप गेनर्स में शामिल है। इसके अलावा आप इंडिया सीमेंट देखिए, वहां पर भी आपको तेजी देखने को मिलेगी। येस बैंक में स्टेक सेल को लेकर खबरें आ रही हैं, हालांकि येस बैंक ने यह भी कहा है कि आरबीआई ने सैद्धांतिक मंजूरी नहीं दी है इक्यावन परसेंट हिस्सा बेचने को लेकर, लेकिन खबरें चल रही हैं। आप देखिए साढ़े पाँच परसेंट ये शेयर ऊपर कारोबार कर रहा है, छब्बीस रुपए के ऊपर जाकर इस पर नजर जरूर रहेगी। ऑफिशियल कंफर्मेशन हालांकि अभी तक कुछ भी नहीं है। तीन बैंकों का नाम आ रहा है, अबू धाबी के एक बैंक का और दो जापान के बड़े बैंकों का, वो यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, ऐसी खबरें हैं। शिपिंग शेयरों में भी आज हम जोश देख रहे हैं। आप देखिए शिपिंग कॉरपोरेशन हो गया या फिर गार्डन रीच, श्रेयस शिपिंग, ये तमाम शेयर आज मजबूती के साथ कारोबार कर रहे हैं। इसके अलावा पीसीबीएल एक स्टॉक होगा, साढ़े चार पाँच परसेंट के आसपास की तेजी पर वहां पर शुरुआत हुई है। शेल्बी लिमिटेड तीन सौ रुपये का लेवल आज इसने पार किया है और पाँच छः परसेंट ऊपर शेल्बी लिमिटेड का भी शेयर आपको दिखेगा। तो कुछ कुछ चुनिंदा stocks हैं जहां पर ठीक ठाक मूव्स बनते हुए दिख रहे हैं। नौकार कॉर्प भी दिखाइए, ये शेयर भी करीब करीब चार पाँच परसेंट ऊपर है। स्पिनिंग वाले जो शेयर हैं वो भी रह रहे के ठीक ठाक मूव दे रहे हैं। आप नाहर स्पिनिंग के शेयर को देखिए, वहां पर आपको तेजी दिखेगी। वोखार्ड लगातार ये शेयर चला है बहुत तेज रफ्तार से और आज फिर से थोड़े थोड़े मूव्स इसमें हमें देख-, देखने को मिल रहे हैं। तो ये कुछ शेयर्स हैं, लेकिन निश्चित तौर पर डिफेंस, शिपिंग, सीमेंट ये कुछ पैक्स हैं जहां पर आपको एक ठीक ठाक मूव दिखेगा क्योंकि ये शेयर चलते हुए आपको दिखाई देंगे। एसीसी, अंबुजा, इंडिया सीमेंट ये शेयर मजबूत हैं। और ऑटो की बात करें तो उसमें टीवीएस मोटर हो गया, इसके अलावा मदरसन सुमी हो गया, ये शेयर भी आज मजबूती के साथ कारोबार करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन कल की बड़ी गिरावट के बाद आज नतीजों से पहले टीसीएस ने कंफ्यूजन बढ़ाया है, डेढ़ परसेंट ऊपर ये शेयर कारोबार कर रहा है। और मेटल में भी कल की मजबूती के, कल की कमजोरी के बाद आज मजबूती लौटी है। ये है बाजार का हाल। Nifty Bank 50 अंकों की हल्की बढ़त पर कर रहा है कारोबार। चलेंगे सृष्टि के पास, सृष्टि ले चलेंगे आपको एक्सपर्ट्स के पास और जानेंगे फटाफट कौन से शेयर अभी के अभी आप ट्रेड करें।
तो चलिए अब आप ओपनिंग ट्रेड्स लेते हैं। हमारे सभी एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद हैं और किरण आपसे शुरुआत करना चाहेंगे, बताइए कहाँ पे आ रही हैं ओपनिंग कॉल्स, साथ ही कोई अपडेट भी है तो वो भी शेयर कीजिए प्लीज़।
सो अपडेट में एफएल इंडिया में याद कराना चाहूँगा, आपके साथ ही हमने डिस्कस किया था एफएल इंडिया। uh, कहीं ना कहीं आप देखोगे एफएल अभी जिस तरह से ट्रेड कर रहा है 1400 के ऊपर वापस आ चुका है, एक हम बोले तो एक सक्सेसफुल रिटेस्टिंग हो चुका है एफएल का। तो करंट market प्राइस से आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो ये एक अपडेट है। दूसरे जो दो ओपनिंग ट्रेड्स के हिसाब से हम देखें तो कहीं ना कहीं केमिकल सेक्टर के अंदर पीसीबीएल ऑलरेडी रिकॉग्नाइज किया है। सो उसके अलावा रेन इंडस्ट्री के ऊपर आप ध्यान रख सकते हो, क्योंकि जिस तरह से सीमेंट और केमिकल दोनों चल रहे हैं तो रेन इंडस्ट्री में दोनों का टेलविंड्स है। सो रेन इंडस्ट्री 173 के आसपास चल रहा है। यहाँ पे आप देखोगे तो अपने सभी इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज के ऊपर दो दिन से सक्सेसफुली ट्रेड कर रहा है। मोमेंटम इंडिकेटर भी बुलिश जोन के अंदर है, कहीं ना कहीं एक flat horizontal trend line breakout है, तो 173 के आसपास ट्रेड कर रहा है, लॉन्ग करके जा सकते हैं। 169 का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए और ऊपर में वापस ये 185 190 तक जाने की ताकत रखता है। तो रेन इंडस्ट्री एक मिड कैप stock हमें अच्छा लग रहा है और लार्ज कैप stocks में से आईटी से हमें इंफोसिस काफी अच्छा लग रहा है। थोड़ा रिस्की कॉल है, लेकिन नीचे में 1640 1635 का एक्स्ट्रा स्टॉप लॉस रखिए। अगर 1640 1635 नहीं ब्रेक होता है तो इंट्राडे सत्रह में या तो एक दो दिन में आपको ऊपर में 1680 1690 तक के लेवल दिख सकते हैं। तो इंफोसिस थोड़ा रिस्की है, हम लॉन्ग कर सकते हैं और बाकी मिड कैप के अंदर रेन इंडस्ट्री।
कैप के अंदर रीन इंडस्ट्रीज पे नजर रखनी है। और जी हाँ किरण, एफएल इंडिया उस दिन एक रिपोर्ट भी आई थी और आपकी राय भी थी कि खरीदिए इसे, और उस दिन भी एक अच्छा मूव दिखाया था और आज वो मोमेंटम कंटिन्यू हो रहा है। और साथ ही जैसा कि अभिषेक हाईलाइट कर रहे थे, टीसीएस ने जोश भरा है आईटी में, इन्फोसिस किरण को पसंद आ रहा है, थोड़ा सा रिस्की रह सकता है तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ इसमें भी आप ट्रेड कर सकते हैं। अब आयुष आपसे समझना चाहेंगे, बताइए आपके स्टॉक कॉल्स कहाँ पे हैं? ठीक है जी हाँ, आयुष हमारे साथ नहीं है, पर रत्नेश आपके पास भी मैं आना चाह रही थी क्योंकि आप ढेर सारे कैश काउंटर्स लाते हैं जिनमें बहुत तेजी से मूव आता है। बताइए अभी कौन से कॉल्स और कौन से stocks उभर कर आ रहे हैं?
अ, मेरे पास दो स्टॉक कैश काउंटर के थे, तो उनमें काफी बड़ा मूव आ गया। एक सोलारा इंडस्ट्री, इसमें काफी अच्छा है कि इसमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, पर मुझे ऐसा लगता है अभी भी कोई होल्डिंग के हिसाब से इसमें लेना चाहे तो बिल्कुल थोड़ा सा हेवी स्टॉक है, बट मुझे ऐसा लगता है बड़ा टारगेट इसमें आ सकता है। तो यहाँ पे बारह हजार आठ सौ का स्टॉप लॉस लगा के जो मुझे टारगेट दिखाई देते हैं यहाँ पे तेरह हजार पाँच सौ, तेरह हजार सात सौ तक के टारगेट दिखाई देते हैं। एक एस सी आई था पर उसमें बड़ा मूवमेंट आ गया है, तो उसके अलावा फिर एक टीवीएस मोटर में मुझे काफी अच्छा मोमेंटम दिखाई दे रहा। तो टीवीएस मोटर में यहाँ पे मेरे हिसाब से एक स्टॉप लॉस लगाना चाहिए चौबीस सौ पचास रुपए का, जो टारगेट बन सकते हैं यहाँ पे वो पच्चीस सौ रुपए के बन सकते हैं। और एक अपडेट भी देना चाहूँगा, लास्ट वीक जब हमने आरवीएनएल आपके साथ में शेयर करा था, उम्मीद, उम्मीद करता हूँ कि हमारे दर्शकों ने इस एक वीक में आरवीएनएल के अंदर काफी अच्छा मुनाफा इसमें कमाया होगा।
जी हाँ रत्नेश, आरवीएनएल तो ज़बरदस्त पिक रही आपकी और देखिए लगातार ऑर्डर इनफ्लो और साथ ही ब्लॉक डील्स भी हो रही हैं। और अगली बार से सबसे पहले आपके पास ही आना है रत्नेश ओपनिंग ट्रेड्स के लिए। सोलार इंडस्ट्रीज देखिए आपने पिक किया, मिस हो गया वो, पर क्या ज़बरदस्त मूव ओपनिंग के बाद ही आया। एससीआई भी एक थोड़ा सा मिस ज़रूर था, पर चलिए टीवीएस मोटर्स अब आपकी कॉल है, इस पे नज़र रख सकते हैं। आज ऑटोज में फिर से एक रीबाउंड देखने को मिल रहा है, खासतौर से टू व्हीलर काउंटर्स में जैसे कि बजाज ऑटो और टीवीएस मोटर्स, तो इस पे भी आप नज़र रखें। देवांग, अब आपसे समझना चाहेंगे आपके ओपनिंग कॉल्स कहाँ पे हैं?
ओपनिंग कॉल की बात करें तो इंडिया सीमेंट पे हम ध्यान रखना चाहेंगे। ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है, मोमेंटम देखने मिल रहा है और 294 के स्टॉप लॉस से यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, 320 तक के टारगेट रखना है।
ओके, इंडिया सीमेंट्स यहाँ पे पसंद आ रहा है। कल भी जो थोड़ा चॉपी market था उसमें पाँच परसेंट की तेज़ी के साथ ये काउंटर ट्रेड कर रहा था। आज देखिए 300 के ऊपर फिर से निकल रहा है और अब और भी भरोसा बढ़ चुका है इस पे, क्योंकि इस पे कॉल आ रही है देवांग की। प्रशांत, अब आपसे जानना चाहेंगे, बताइए आपके कॉल्स कहाँ पे हैं?
तो सृष्टि, जो स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है ओपनिंग के बाद वो है एचपीसीएल, करीबन 340 342 के बीच ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे स्टॉप लॉस में 335 के नीचे 334 रखूंगा और जो मेरा टारगेट होगा वो 365, 365 का होगा।
ठीक है, चलिए फिलहाल जो है वो एक ही कॉल है आ, प्रशांत की तरफ से, वो है एचपीसीएल। आज जितने भी ओएमसीज हैं उन पे जो है एक रिपोर्ट ज़रूर आई है और उसके चलते ढेर सारे जो काउंटर्स हैं जैसे कि एचपीसीएल, बीपीसीएल, ये सभी उस लिहाज से फोकस में है। पर देखिए दो कुछ दो काउंटर्स जिस पे हम आपको बता भी रहे थे कि खबरें हैं, एक एससीआई आप देखिए सात परसेंट की तेज़ी के साथ जो है ये काउंटर फिलहाल ट्रेड कर रहा है और साथ ही साथ येस बैंक यहाँ पे भी साढ़े सात परसेंट की तेज़ी है। और येस बैंक पे किरण, आई गेस मैंने आपसे राय ली थी, आपका कहना था कि छब्बीस, सत्ताईस या अट्ठाईस के ऊपर निकले तो और बड़े टारगेट्स खुल सकते हैं। अब क्या कुछ आप इस पे रिवाइज करना चाहेंगे या एक, एक बार अपडेट देंगे?
ओवरऑल yes bank का अगर हम चार्ट देखें तो जैसे सुबह भी हमने बात की थी कि का एक अच्छा खासा बुल रन आने के बाद तीन दिन से हम लगातार जो डाउनफॉल देख रहे थे, कहीं ना कहीं वो रीटेस्टिंग था। अब सक्सेसफुल रीटेस्टिंग के बाद एक बड़ा गैप अप हुआ है, तो कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से जिनके पास है उनको होल्ड रखना चाहिए, नई खरीदारी करे तो कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा बन रहा है, लेकिन ओवरऑल चार्ट सेटअप काफी अच्छा है। तो जो स्टॉप लॉस हमने सुबह ट्वेंटी टू रुपीज का बताया था, अब उसको ट्रेल करके आप चौबीस रुपए का स्टॉप लॉस कर लीजिए, करंट market प्राइस से लॉन्ग कीजिए। ऊपर में हालांकि रेजिस्टेंस जैसे आपने भी ध्यान दिया कि 28 का है, लेकिन जिस तरह का ओवरऑल मोमेंटम लग रहा है, there are very good chances कि हम 28 का मोमेंटम क्रॉस करके 32 तक जाने की गुंजाइश रखते हैं। तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली 24 की स्टॉप लॉस के साथ आप होल्ड रख सकते हो और कंटिन्यू कर सकते हैं, नई खरीदारी भी करंट market प्राइस से कर सकते हो।
किरण, कोई डिस्क्लोजर होगा आपकी तरफ से?
सो ओवरऑल अगर हम चार्ट पैटर्न जिस तरह से हमने स्टॉक और स्ट्रेटेजी डिस्कस की है उसमें मेरा और मेरी फैमिली का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है या फिर इन्वेस्टमेंट नहीं है। डेफिनेटली हमारे क्लाइंट या तो एसोसिएट का हो सकता है। तो व्यूअर्स को सलाह है कि अपने जो भी फाइनेंशियल कंसल्टेंट है उनके साथ डिस्कस करके market में इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग कीजिए। And thank you for inviting us.
ठीक है किरण, बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much. अच्छे से आपने सारे शेयर्स आज नोटिस कराए। देवांग सर, आपकी तरफ से कोई स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर?
हमने जो स्टॉक में चर्चा की मेरी पर्सनल होल्डिंग में नहीं है, पर हम हमारे क्लाइंट को सजेस्ट करते हैं उनके पास पोजीशन हो सकती है।
ठीक है सर, डन, एग्री। बहुत बहुत शुक्रिया देवांग सर आपका भी आज कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। एक बार आईटी इंडेक्स वापस से दिखाइए और आप देखेंगे आईटी की ना स्पेसिफिक कंपनी टीसीएस और इन्फोसिस तो ठीक है, लेकिन ओवरऑल धीरे धीरे करके बाजार वीक हुआ है। जैसे मैंने आपको शुरुआत में भी कहा था कि मेरे को ट्रस्ट नहीं है आज के market की ओपनिंग पे। देखो आप आईटी इंडेक्स बाकायदा डेज हाई है। ये आईटी की अगर वेटेज को मैं एक मिनट के लिए हटा देता ना, Nifty के अंदर भी बाकायदा इस समय लाल निशान आ जाता, लेकिन Nifty किसी तरह से भी 20-22 पॉइंट को अपने आप को रोके हुआ है। बट बैंकिंग काउंटर्स में आ गया है प्रॉब्लम। Bank Nifty इस समय करीब लाल निशान में लौट आया है वापस से। एचडीएफसी बैंक के अंदर गिरावट है ग्यारह रुपये की। रिलायंस का जो शुरुआती पार्टिसिपेशन था वो भी गुम हो गया। शेयर फायर कीजिए प्रोड्यूसर साहब, कहाँ रह गया आप पीछे? एचडीएफसी बैंक, ये देखिए Nifty Bank बाकायदा डेज लो पे आ गया। तो दिन भर की जितनी बढ़त थी ना शुरुआत की, वो सब गुम हो गई। इसलिए आज मेरे को सुबह की किसी भी बढ़त के अंदर कोई ट्रस्ट नहीं। मैं फिर से आपको बताता हूँ, आप ना रिग्रेसली हो जाओ, आप पक्के हो जाओ, आप, आप अड़िग हो जाओ, फंस जाओ उस जगह पर, गरारी अटका दो अपनी कि भाई मेरे को तो इसी रेट पे रेट लेना है। आपको बनता है तो ठीक है, नहीं बनता तो छोड़ दो। मैं बता रहा हूँ आप चेज़ करोगे ना तो ये, ये करवाना ही यही आपसे चाहता है कि आप मेरे पीछे पीछे भागो और देखो मैं आपको कैसे ट्रैप मारता हूँ। तो थोड़ा सा जस्टिफाई कर जाओ आराम से, आपको देखना बहुत अच्छे अच्छे ट्रेड, बढ़िया बढ़िया ट्रेड मिलेंगे। आप इसमें बने रहना, आराम से देखना आप market के अंदर। एक और चीज़, इंडिया विक्स ना पंद्रह पार नहीं हो रहा। आज भी आप देखो भले बाज़ार ऊपर से थोड़ा नीचे आया लेकिन इंडिया विक्स बढ़ा नहीं, तो ये भी मेरा एक कंसर्न है कि बाज़ार थोड़ा और नीचे आएगा भी कि नहीं आएगा। ये डाउट क्रिएट कर रहा है नीचे आने पे इंडिया विक्स, ठीक है, ये पंद्रह पार हो जाना चाहिए था, लेकिन मैं फिर भी अपने मन को पूरी तरह से पक्का किए बैठा हूँ और मेरे को पता है कि हो सकता है मेरे से एक अपॉर्चुनिटी लॉस्ट हो जाए, लेकिन मैं अपने प्रिंसिपल से साथ कोई भी और छेड़छाड़ नहीं करूँगा। और मेरे को लगता है कि जब मेरा रिस्क रिवॉर्ड ठीक बैठेगा मैं तभी market के अंदर उतरने की कोशिश करूँगा। आगे बढ़ें, एक दो शेयर जरा और चेक करवा लेते हैं। आ, क्या मेटल्स के अंदर दम है क्या? सेल एक बार जरा चेक कराते हैं। सेल ने बेस तो वापस से बनाया है, देखते हैं क्या होता है। एक बार सेल का शेयर दिखाना, Steel Authority of India Limited SAIL. Prashant ji एक बार जरा चेक करके बताओ सेल।
तो डीपी जी मुझे लग रहा है यहाँ पे बेस फॉर्मेशन काफी अच्छा हो चुका है और 145 के नीचे यानी 144 के आसपास स्टॉप लॉस रख के लॉन्ग जाना चाहिए। पहला टारगेट तो आपका वो टारगेट नहीं है, एक हर्डल है 160 पे जो एक रेजिस्टेंस है, ये हम अगर हम क्रॉस कर दे तो आप स्ट्रेट 170 170 तक के लेवल तक पोजिशनली जा सकते हो। सो 145 के नीचे स्टॉप लॉस रख के लेना चाहिए। दूसरा स्टॉक मेटल से जो मेरे रडार में आ रहा है वो जिंदल स्टील है, करीबन 1020 पे चल रहा है। कल का जो लो बना हुआ है, आइडियल स्टॉप लॉस आपका वो होगा, तो कैश में एक्यूमुलेट करना चाहिए। इसमें कोई फ्यूचर्स या ऑप्शंस में ट्रेड नहीं करना चाहिए क्योंकि अभी तक यहाँ पे कोई मोमेंटम नहीं नजर आ रहा है, बट डेफिनेटली एक अच्छे लेवल पे है एक्यूमुलेशन के हिसाब से। सो कैश में एक्यूमुलेट कर, एक्यूमुलेट करके 990 spot closing, closing stop loss रखना चाहिए और आपका जो पहला टारगेट होगा वो होगा करीबन एक सौ पचहत्तर, एक हजार पचहत्तर से लेके एक हजार अस्सी।
ठीक है, ये सेल पे आपको रिकमेंडेशन मिली है। फिलहाल तो अभी रेंज के अंदर है। सीमेंट के अंदर जो बस चल रहा है ना, market के अंदर खबर ये है कि शायद जीएसटी के अंदर कोई छेड़छाड़ किया जा सकता है, किसी तरह की कोई रिलैक्सेशन दी जा सकती है, ऐसा कुछ चल रहा है बाज़ार के अंदर। ये सिर्फ अनसोर्स बेस्ड इंफॉर्मेशन है और बहुत तरह की न्यूज़, बहुत तरह की इंटेलिजेंस market के अंदर रहती है। इसलिए सीमेंट कंपनीज पे कोई भी आज आदमी ट्रेड ले रहा है तो थोड़ा बी अवेयर होकर, सावधान होकर रखे। market के अंदर अलग अलग तरह की न्यूज़ काफ़ी ज़रा हैं और यही खबर मैं आपको नोटिस भी करवा रहा हूँ कि खबर market के अंदर जीएसटी को लेकर भी चल रही है और बजट तो खैर बढ़ेगा ही, इसमें तो कोई है ही नहीं, ऐसा तो कोई नहीं कहेगा ना मैं इंफ्रा पे कम पैसे लगाऊंगा, सभी कहेंगे मैं इंफ्रा पे पैसा बढ़ाना चाहता हूँ, भले वो कम बढ़े या ज़्यादा बढ़े, बढ़ेगा ही ना, तो ये तो सच ही है, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। खैर देखते देखते Nifty भी ऑलमोस्ट अब लाल निशान में आ चुका है। तो शुरुआती जो बढ़त थी और जो मेरे से क्वेश्चंस पूछे गए कि भी क्या करना चाहिए, तो हमने तो तब भी आपसे कहा था कि थोड़ा रुक जाना चाहिए, हमको लगता है क्वांटिटी इफेक्ट market के अंदर वापस आएगा। ये गिफ्ट Nifty जो आपको दिखा रहा है सब फॉल्स है, इल्यूजन है और market धीरे धीरे करके और नीचे लाएगा, क्योंकि कल का जो सेलिंग का प्रेशर है ना वो थोड़ा अच्छा और बढ़िया वाला सेलिंग का प्रेशर था और वो पहली बार हुआ, मैंने बताया ना मेरे को सवा महीने में पहली बार एफ आई घटते हुए दिखे चार जून के बाद। उससे पहले मैंने एक बार भी सिंगल डे भी फिगर नहीं देखी कि एफ आई घट गए हो। हाँ रुक गए हो एक अलग बात है। और एक बात और हमारी प्रूव हो गई कि 85% के ऊपर नहीं जाते वो, वो 84 पे ही गए और वहाँ से फिर टूट गए चार परसेंट और बाज़ार को धीरे धीरे करके कमज़ोर। हालांकि मेरे फिर भी मानना है कि जब तक चौबीस हज़ार के नीचे नहीं लाते तब तक बीयर्स की ग्रिप नहीं है, ये तो बाज़ार स्प्रिंग की तरह कब ऊपर आ जाए पता भी नहीं चलेगा। फिर भी नोटिस करके रखिएगा, जैसे जैसे कोई ट्रेड मिलेगा मैं आपको नोटिस कराऊंगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज और एचडीएफसी बैंक दोनों जरा दिखा दीजिए स्क्रीन पर, दोनों के अंदर इस समय आपको लाल निशान दिख रहा होगा, बाकायदा डेज लो पे हैं। आज आईटी इंडेक्स का थोड़ा दम आ गया है और मैंने आपको सुबह भी नोटिस कराया था कि मेरे लिए आज सबसे ज़्यादा वॉचफुल एरिया जो होगा वो आईटी ही होगा। मैं आज एचडीएफसी रिलायंस को देखूंगा भी नहीं, क्या कर रहा हूँ, मैंने कल ही छोड़ दिया था इनको देखना, लेकिन मैं आईटी को इसलिए देख रहा हूँ क्योंकि आईटी जो काम कर रहा है ना वो इस समय कॉन्ट्रा वाला काम कर रहा है, यानी कि बाज़ार को एक तरह से हेल्प कर रहा है, जो उसकी थोड़ा बहुत ड्यू करेक्शन बाकी था उसको रोक रहा है। चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं क्या होता है। कुछ कुछ और ट्रेड भी हैं, जरा पता कर लेते हैं उन सब में। लॉन्ग पोजीशंस जहाँ जहाँ बन रही है जरा मैं वो पता करता हूँ। रत्नेश सर से लेते हैं कॉल। रत्नेश जी, आ, एक शेयर आप, अच्छा आप ही बताओ, आ, आप मन्नापुरम प्लस करोगे सर क्या? अभी प्राइस एक्शन नहीं आया मन्नापुरम में, बट
मन्नापुरम में कल के सत्र में डिम्पी जी काफी अच्छा मोमेंटम हमको देखने को मिला। इसमें हाई हाई फॉर्मेशन बन रहा है, ब्रेकआउट बन रहा है, एक सप्लाई जोन के आसपास में आ गया है 220 222 इसका सप्लाई जोन है, इसलिए थोड़ा सा रुक रहा है। पर मेरे हिसाब से इसमें कुछ अभी ऐसा नेगेटिविटी नहीं है, तो बिल्कुल एक 210 रुपए के स्टॉप लॉस से आज के लिए नहीं, पर दो एक दिन कोई होल्ड करना चाहे तो 210 के स्टॉप लॉस से आ, कर सकते हैं। टारगेट जो बनेगा 220, 222 और 225 रुपए के ऊपर एक नई तेजी चालू हो जाएगी।
एक बार जरा शुगर stock वापस से आप दिखाओ। आप देखो बाजार के कॉन्ट्रा कैसे शुगर stock खड़े हो रहे हैं। कल भी हुए थे, कल भी आपने याद रखा होगा कि बलरामपुर चीनी बाकायदा डेज हाई पे जाके बंद हुआ था। आज फिर से बलरामपुर चीनी चल रहा है और दो दिन से बाजार वीक हो रहा है, लेकिन शुगर stock वीक नहीं हो रहे। ये रेणुका है, द्वारकेश दिखाइए जरा आप, बजाज हिंदुस्तान आप दिखा सकते हैं। और इसके लिए मैं ज़रा थैंक यू भी करना चाहूँगा, हमारे मेहमान थे सनी अग्रवाल, थोड़ी देर पहले मैंने उनसे पता किया था, मैंने खुद ही आपको तीन चार रीज़न गिनवाए थे कि market के अंदर बहुत ज़ोर से बस चल रही है कि इनको थर्टी परसेंट रिलैक्सेशन आ जाएगा। मैंने आपको फिगर भी बताई है कि कितने रुपए का फ़र्क है इंडिया और बाहर के अंदर, दस रुपये का फ़र्क है। और दूसरा एथेनॉल के अंदर इस बार ब्लेंडिंग अच्छी हो सकती है। इस बार के जो मिनिस्टर हैं पुरी है, मिस्टर पुरी, उन्होंने सबसे पहले कुर्सी पर बैठते यही कहा कि मैं एथेनॉल ब्लेंडिंग को 25 परसेंट करना चाहता हूँ। अभी 15 परसेंट भी कायदे से नहीं है। आप ये सोच के देखो, अगर फिफ्टीन से 25 परसेंट के ब्रैकेट में जाना है तो एथिकली करीब 50 परसेंट से भी ज़्यादा ब्लेंडिंग का टारगेट बढ़ जाएगा। और कई देशों में तो फोर्टी फोर्टी परसेंट तक होता है ब्लेंड, हमारे यहाँ तो फिर भी कम है। तो सारी की सारी शुगर कंपनीज आज फिर से नोटिस हैं, और मैंने आपको कल भी और आज भी नोटिस करा था कि शुगर को बजट तक मत छोड़ना, ये पहले चलेंगी उसके बाद कुछ होगा। बजाज हिंदुस्तान प्रशांत जी से चेक करा लेता हूँ, इसको हम लगातार आपके सामने कई बार नोटिस करवाए हुए हैं। प्रशांत जी बजाज हिंदुस्तान देख लेना, ये साढ़े चवालीस होके ना कल परसों भी साढ़े चवालीस गया था, फिर वापस आ गया था, अब फिर से बयालीस साढ़े बयालीस सैंतालीस होने जा रहा है ये। इसको कहाँ तक होल्ड करना है, और अगर ये शेयर आपको पसंद नहीं तो कोई भी शुगर में से आप शेयर दे सकते हो, जरूरी नहीं कि बजाज हिंदुस्तान ही बोलना है।
जी मुझे लग रहा है यहाँ पे बहुत सिंपल ट्रेड ये होगा कि आप सिर्फ 39 के नीचे यानी करीबन साढ़े अड़तीस स्पॉट क्लोजिंग स्टॉप लॉस लगा के खड़े रहो। जब तक ये ट्रिगर नहीं होता है आप इस stock में बने रह सकते हो। एक नैरो रेंज में ये चल रहा है, सो चांसेस है कि यहाँ से ये रेंज ब्रेकआउट कर दे और करीबन 47, 48 तक के लेवल्स दिखाए। सो सिर्फ डाउनसाइड कर्व कीजिए और मेरे हिसाब से बने रहना चाहिए।
बावन हज़ार एक सौ तैंतीस के आसपास अभी Nifty Bank ट्रेड कर रहा है। हमने आपको फिफ्टी टू थाउजेंड के बारे में नोटिस करवाया हुआ है। कब से करवा रहे हैं? जब ये बावन आठ सौ के आसपास था, तो 600 पॉइंट करीब करीब वहाँ से हम नीचे आ चुके हैं। अभी भी अभी भी मेरा मानना है कि आप डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट की और वेट करो, ज़रूर आना चाहिए हमारे हिसाब से नीचे। और H D F C bank भी धीरे धीरे धकेल के लाएगा इसको नीचे, और हो सकता है और भी उसके नीचे चला जाए, बट मैं कोई जल्दबाजी नहीं करूँगा। पहले मैं बावन हज़ार देखना चाहता हूँ अपनी इन्हीं आँखों से, फिर मैं फैसला लूँगा कि भाई हमको प्लस करना भी है कि नहीं करना। मेरे पास कोई जल्दबाजी नहीं है। आज सीमेंट कंपनी सबसे ज़्यादा नोटिसेबल रहेंगी आईटी के बाद। मैंने आपको वजह बता दी, market में बस चल रहा है, ये कितना ठीक है कितना गलत है मेरे को पता नहीं, लेकिन सब लोगों का यही मानना है जो सिस्टम में खबर फैल गई है कि भाई जीएसटी की कुछ कैलकुलेशंस में चेंजेस आएगा। तो आप देखो, चाहे कोई भी आप सीमेंट कंपनी अब धीरे धीरे करके फायर करो, आप रैमको सीमेंट दिखा दो, आप डालमिया भारत दिखाओ, अब धीरे धीरे करके वहाँ पर भी कुछ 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 प्लेसमेंट पोजीशनिंग हो रही हुई दिखेगी। अल्ट्रा को छोड़ के, अल्ट्रा इकलौता ऐसा शेयर था, हालांकि दो परसेंट था, ये भी कमज़ोर हो गया, अब वो रिकवर कर गया। ठीक, स्पेसिफिक होइएगा, ध्यान रखिएगा। कोई सीमेंट कंपनीज है आपकी लिस्ट में रत्नेश भाई?
आ, आ, बिल्कुल कल के सत्र में एक इंडिया सीमेंट में काफी अच्छा एक हमको ब्रेकआउट देखने को मिला था, तो थोड़ा सा अगर इंडिया सीमेंट में वापस से थोड़ा सा कहीं नीचे आ, आता है तो एक उसमें खरीदी का वेट लिया जा सकता है इन्वेस्टमेंट के लिहाज से, पर ये थोड़ा सा नीचे आने पर खरीदना चाहिए। मेरे हिसाब से 295 की रेंज एक, एक अच्छी रहेगी, वहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में बैठेगा, तो 295 के आसपास में देखें, 285 का स्टॉप लॉस लगा के मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं यहाँ पे 310 और फिर 325 के टारगेट देख सकते हैं।
ठीक है, इंडिया सीमेंट को लेकर ये भी एक नीचे खबर आप देख रहे होंगे, वो है एचपीएल इलेक्ट्रिक को लेकर। ये कंपनी बिजली के मीटर बनाने काम करती है, स्मार्ट मीटर्स वगैरह बनाती है ये, और 2100 करोड़ रुपए का इनको लेटर ऑफ अवार्ड ये मिला है, एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है। तेरह परसेंट ऊपर ये शेयर टंग गया है। वैसे अच्छे रफ्तार से ये चला है, मतलब जब से ये स्मार्ट मीटर्स का ज़माना आया है ना, इन कंपनीज के लिए मौका बढ़ गया है। इस साल के इस साल भी अगर आप देखें तो करीब करीब ये डबल हो गया है। अगर आप इस साल का दिखा पाएँ चार्ट इसका तो 2024 का ही अकेले अकेले एचपीएल इलेक्ट्रिक करीब करीब डबल हो गया है। एचपीएल इलेक्ट्रिक, प्रशांत जी एक आप व्यू दीजिए, बड़ी तेजी और इसका चार्ट संकेत क्या दे रहा है? क्या ये चलता रहेगा ऐसे ही? क्या सजेस्ट कर रहे हैं टेक्निकल्स इसके?
जी अभिषेक जी, करंट लेवल पे मुझे लग रहा है कि सिर्फ एक बेसिक काम करना चाहिए। 495, चार सौ पचानवे स्पॉट क्लोजिंग, ये आपका एग्जिस्टिंग लॉन्ग्स का स्टॉप लॉस होना चाहिए। आप अगर इस लेवल पे लेना चाहते हो तो भी क्वांटिटी वो हिसाब से प्लान करो कि 495 के नीचे क्लोज हो तो आपको एग्जिट करना है। आपके रिस्क मैनेजमेंट वो हिसाब से होनी चाहिए। ये ब्रेकआउट अगर सस्टेन करे तो आपको कंफर्टेबली 560, 570 तक के लेवल्स दिख सकते हैं।
ठीक है, 560 570 तक के लेवल आ सकते हैं। फिलिप्स कार्बन ब्लैक पीसीबीएल आज बड़ी तेजी, दो दिन से ये शेयर कमजोर हो रहा था, आज दो दिन की पूरी की पूरी भर, न सिर्फ भरपाई की है बल्कि और ऊपर गया ही है। पीसीबीएल यहाँ से ट्रेड के लिए रत्नी जी सही लग रहा है आपको, क्या टारगेट होंगे इसके?
पीसीबीएल में गैप अप हमको देखने को मिल रहा है, यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज के आसपास में डेली चार्ट पे काफी अच्छा कंसोलिडेशन करा है। पर अब, अब ये जो गैप अप खुलने के बाद थोड़ा सा एक सप्लाई जोन के आसपास में आ गया है यहाँ पे, तो जो इसका सप्लाई जोन है अभी हाल फिलहाल में 280 से 285 की रेंज जो है ये सप्लाई जोन के आसपास में है। अगर ये निकलती तो नई तेजी 285 के ऊपर नई तेजी चालू होगी। तो फिर अभी जो नई पोजीशन लेनी हो मेरे ख्याल से 285 के ऊपर ही लेना चाहिए, जो फिर इसके फिर टारगेट बनेंगे वो 300 या फिर 330 तक के जा सकते हैं। तो फिर वहां पे हम एक स्टॉप लॉस लगाएंगे यहाँ पे 265 का।
ठीक है, पीसीबीएल को लेकर ये व्यू। बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिर बीएसई जो गिर रहा था लगातार ये संभलेगा कब? आज संभलता हुआ दिख रहा है। छब्बीस साढ़े छब्बीस सौ रुपए के स्तर से लगातार ये कमजोर हो रहा था, साढ़े तेईस सौ रुपए का भाव दिखेगा और करीब करीब पाँच परसेंट के आसपास की मजबूती है। मान के चलें प्रशांत जी के शॉर्ट टर्म में जो बॉटम बनना था बीएसई का बन गया, अब यहां से हम फिर से एक अप मूव देखेंगे शेयर में।
जी, यहाँ पे मैं आ, सिर्फ एक बेसिक चीज कहूंगा कि ये 200 दिनों के एवरेज के नजदीक आया है जो करीबन 2200 पे, सो आपकी रिस्क कम होगी। एक्चुअली ये ट्रेंड काफी वीक लग रहा है और सेलिंग में वॉल्यूम्स भी थे पिछले एक दो दिनों से, बट फिर भी मैं कहूंगा कि यहाँ पे क्योंकि रिस्क छोटी है, आप सिर्फ एक करीबन यहाँ पे 2240, 2250 इस जोन में एक स्टॉप लॉस रख के स्मॉल क्वांटिटी प्लान कीजिए। इस स्टॉक में पोजीशंस ऐड कब करनी होगी तो एक बार ये 2450 के ऊपर निकले तब आप इसमें कंफर्टेबली पोजीशंस ऐड कर सकते हैं।
ठीक है, बीएसई को लेकर ये व्यू। कुछ शेयर जो हजार रुपए के भाव के आसपास के हैं ना वो तुरंत नजर में आ जाते हैं। आईआरसीटीसी हो गया, टाटा मोटर हो गया, इसी तरह का एक शेयर और हो गया है, वो है चेन्नई पेट्रो का। आप लास्ट कुछ दिनों से हम देख रहे थे कि चेन्नई पेट्रो एमआरपीएल ये साथ साथ चलते हुए दिखाई दे रहे थे और बड़े बड़े मूव्स आ रहे थे। चेन्नई पेट्रो 1026 का भाव, रत्नेश जी आ, आ, क्या यहां से मौके दे रहा है शेयर या फिर अब अवॉइड कर दें इसको, छोड़ दें, रहने दें?
हेलो हेलो हेलो
रत्नेश जी कुछ तो दिक्कत है। ठीक है, चेन्नई पेट्रो पर अब सवाल जरूर लेंगे, लेकिन एक काम करते हैं, नौ बज के पैंतालीस मिनट होने वाले हैं, ऑप्शन के ट्रेड का भी समय हो गया है, तो सीधे पहले लेकर आइए ऑप्शंस के चैंपियन को, एक ऑप्शन का बढ़िया वाला ट्रेड जानेंगे, उसके बाद चेन्नई पेट्रो की बातचीत करेंगे।
हमारे साथ जुड़ गए हैं सेंट्रल ब्रोकिंग के नीलेश जैन। नीलेश भाई, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है ET Now Swadesh पर। बताइए क्या ट्रेड करना है sir?
Very good morning to you. देखिए, ऑटो स्पेस में से टीवीएस मोटर एक पर्टिकुलर काउंटर है जहाँ पे काफी अच्छा मूव हम हाल फिलहाल में देख रहे हैं और आज भी एक फॉलोअप मूव हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट डेटा भी थोड़े से पॉजिटिव साइड में देखने को मिल रहे हैं, तो अंडरलाइन यहाँ से 2500 से 2520 के जोन में जाता हुआ नजर आ रहा है, इसलिए यहाँ पे 2480 का एट द मनी का कॉल ऑप्शन लॉन्ग करने की सलाह होगी। 60 से 62, 63 के रेंज में चल रहा है, इसी रेंज में इसे खरीद के चल सकते हैं। 48 का स्टॉप लॉस होगा। 80 रुपीज पहला टारगेट है, 90 रुपीज का दूसरा टारगेट होगा। एंड इसका लॉट साइज जो है वो थ्री फिफ्टी, 350 का लॉट साइज है, इसीलिए इन टर्म ऑफ रुपीज यहाँ पे रिस्क है 4900 का एंड रिवॉर्ड 9800 के बनते हुए नजर आते हैं।
ठीक है, टीवीएस मोटर वॉल्यूम के लिहाज से भी ठीक है। करीब करीब दो लाख शेयरों के सौदे देखिए भी शुरुआती सत्र में हो चुके हैं। चौबीस सौ इक्यासी रुपये का भाव है, डेढ़ परसेंट ऊपर ये शेयर है। आपको ऑप्शंस के जरिए इसको ट्रेड करने की सलाह दे रहे हैं नीलेश जी, और ये रणनीति आपके लिए। चौबीस सौ अस्सी रुपये पचानवे पैसे का भाव है, चालीस रुपये ऊपर फिलहाल आपको ये शेयर कारोबार करता हुआ दिखेगा। अच्छा, टीवीएस मोटर के साथ साथ एक काम करते हैं, Tata Motors पर भी एक व्यू लेते हैं, क्योंकि हम देख रहे थे कि एमएनएम ने दाम घटाए एक्सयूवी सेवन हंड्रेड के, टाटा मोटर ने दाम घटाए सफारी के और हैरियर के, उसके चलते प्रेशर बना। हालाँकि कल ही टाटा मोटर ने ये संकेत दे दिया था कि नहीं, मैं बहुत ज़्यादा नहीं गिरूंगा। कल के सत्र में अगर आप देखेंगे तो जहां पर गिरा वहां से बढ़िया बाउंस करके ये शेयर ऊपर आया था। हालाँकि लाल निशाने बंद हुआ, लेकिन इंट्राडे रिकवरी अच्छी थी। टाटा मोटर, इस पर प्रशांत जी आप व्यू दीजिए, और अगर आप हमें सुन पा रहे हो तो टाटा मोटर के बाद एक बार जरा चेन्नई पेट्रो पर भी व्यू दीजिएगा।
तो अभिषेक जी, Tata Motors की जहाँ तक बात है, यहाँ पे 1035 पे बहुत क्रूशियल गैप है, तो ये गैप एक बार इस stock में 1030-32 आए तो मेरी सबसे पहली सलाह होगी कि एग्जिस्टिंग पोजीशंस को 1025 से ट्रेल करो, यानी बहुत क्लोजली। मुझे लग रहा है ये गैप क्रॉस करना फर्स्ट अटेम्प्ट में आसान नहीं होगा, यहाँ पे अटकने के चांसेस ज्यादा है। सो आप फिलहाल जो भी लॉन्ग्स हो उनको 1030-32 आने पे ट्रेल करना शुरू करो। नेक्स्ट stock जो आपने पूछा वो था uh, चेन्नई पेट्रो।
चेन्नई पेट्रो,
तो चेन्नई पेट्रो को अगर हम देखें तो 1028, 1025 ये जोन के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे बहुत कंफर्टेबली आप 1012, 1010 इस जोन में एक पोजिशनल स्टॉप लॉस रखिए। मुझे लग रहा है ये कंफर्टेबली जो हाइस बने थे 1060, 1065 यहाँ तक जा सकता है।
ठीक है, चेन्नई पेट्रो 1060, 1065 वहां तक जा सकता है। चेन्नई पेट्रो का स्टॉक आप लेके आइए स्क्रीन पर, उसको दिखाइए। तो ये व्यू चेन्नई पेट्रो को लेकर, लेकिन बाजार हम देख रहे हैं थोड़ा सा और नीचे आया है। Nifty Bank अब 50 अंक नीचे है और अगर आप शुरुआती सत्र में देख रहे थे, अकेला एचडीएफसी बैंक कह रहा था कि मैं गिराऊंगा। ये वेटेज का खेल होता है। 11 शेयर एक तरफ थे, एचडीएफसी बैंक एक तरफ था आधे परसेंट की कमजोरी के साथ, लेकिन Bank Nifty फिर लाल निशान में था ग्यारह ग्यारह शेयरों के चढ़ने के बावजूद। अब H D F C bank कह रहा है कुछ अपने भाइयों को कि अच्छा ठीक है आप भी मेरे साइड आ जाओ। तो आप देखिए ICICI bank, Axis bank, IndusInd bank, ये भी तीन शेयर जो बैंकिंग के दिग्गज हैं, प्राइवेट बैंकिंग के, ये भी लाल निशान में जाकर अब कारोबार कर रहे हैं। फिर मुश्किल हो जाता है जब आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक ये दो शेयर अगर गिर गए ना अगर एक साथ, फिर मुश्किल हो जाता है क्योंकि दोनों का कंबाइंड जो वेटेज है वो है तकरीबन बावन तिरपन परसेंट के आसपास का Nifty Bank में। तो ये स्थिति है।
उस पे चर्चा करते हैं जहां पे जबरदस्त एक्शन है। और रत्नेश, आ, उम, आ, उस समय अगर हम आपके पास एससीआई के लिए आ गए होते तब पाँच छः परसेंट की तेजी थी, अब देखिए बारह परसेंट की तेजी ये काउंटर दिखा रहा है। तो सबसे पहले तो एक बार उसकी बधाई लीजिए। पर रत्नेश, आज कई सारे जो सेक्टर्स थे जिनमें एक दो दिन पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी मोमेंटम फिजल आउट हुआ था, जैसे कि रेलवेज और केमिकल्स, उनमें जोश लौटा है। और मेरी नज़र रत्नेश एक बार चंबल फर्टिलाइजर्स पे गई है, आ, क्योंकि ये स्टॉक थोड़ा सा मूव अच्छा दिखा रहा था, हमने एक दो दिन पहले भी इस पे चर्चा की थी, पर नीचे आके इसने अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया है। पर कैसे देख रहे हैं आप इसको, क्या यहाँ पे कोई फ्रेश ट्रेड बनता है इस सपोर्ट लेवल्स पे?
चंबल फर्टिलाइजर में आप देखेंगे तो एक्चुअली मेरे ख्याल से सिक्योरिटी बैन में आ गई थी, इस कारण से थोड़ा सा नीचे आया है, पर अभी सपोर्ट लेवल पर जरूर आ गया, पर अभी ऐसा कुछ सेटअप नहीं फ्रेश बन रहा है कि ये नई तेजी दिखाए वापस। यहाँ पे मेरे साथ नई तेजी के लिए इसको पाँच सौ पंद्रह रुपए के ऊपर निकलना पड़ेगा, फिर वापस से तेजी करेगा। पर मेरे हिसाब से थोड़ा सा वेट कर ले, पाँच सौ पंद्रह के ऊपर निकलने दे, फिर पाँच सौ पाँच सौ पाँच रुपए के स्टॉप लॉस से तब तेजी करेंगे अपन पाँच सौ पचास रुपए तक के टारगेट के लिए।
ये बैन में ज़रूर है, इसीलिए थोड़ा सा मोमेंटम जो है इसमें फिजल आउट हो रहा है, पर पाँच सौ पंद्रह एक इसके लिए एक इम्पॉर्टेंट लेवल है जो कि आपको वॉच आउट करना है। पर रत्नेश, एक और काउंटर है कैश का, हालांकि कंपनी के फाइनेंशियल्स कुछ ज़्यादा खास नहीं है, पर कई बार होता है कि अगर कोई अच्छी स्टोरी इसमें होती है तो न्यूज़ बाद में आती है, मोमेंटम पहले देखने लगता है। और वो काउंटर है रत्नेश राजेश एक्सपोर्ट्स। आ, कल गिरते बाजार में भी बारह परसेंट की तेज़ी इसने होल्ड करके रखी, आज ढाई परसेंट की तेज़ी है। क्या वॉल्यूम के साथ इसमें एक्शन हो रहा है रत्नेश, क्या लग रहा है ये अब भरोसे के लायक है?
राजेश एक्सपोर्ट में देखें काफी लंबे टाइम से इसमें अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा था हमको, उसके बाद में कंटिन्यू लोअर लो फॉर्मेशन बना रहा था, अभी भी अपने कंटिन्यू की एवरेजेस के नीचे ट्रेड कर रहा है। एक बहुत अच्छा कल वॉल्यूम एक्टिविटी दिखी थी, पर अभी टेक्निकल बाउंस दिखता है, बहुत लंबी तेजी मुझे नहीं दिखाई देती है, तो ऐसा कुछ बहुत लंबी तेजी के लिए ट्रेड नहीं कराया जा सकता है। आ, किसी ने कल के सत्र में लिया है तो मैं तो सजेस्ट करूंगा सिर्फ तीन सौ पंद्रह रुपए का स्टॉप लॉस लगाए, और ऊपर में बड़े टारगेट नहीं दिखता भी मेरे को, सिर्फ तीन सौ पैंतीस या तीन सौ चालीस तक दिखता है।
टारगेट्स फिलहाल नहीं है राजेश एक्सपोर्ट्स के लिए, पर इस बीच आप देखिए पिछले पिछले इस हफ्ते की अगर हम बात करें तो हमने आपको एक ब्रेकआउट शेयर जो कि था आरईसी वो हाईलाइट किया था। आ, ये अपने पिछले हाइस को जो है ये काउंटर जो है मूव करने की कोशिश कर रहा था और उसमें काफ़ी सक्सेसफुल भी हुआ है। आप आरईसी का शेयर देखिए, ऑल टाइम हाई लेवल पे आपको आता हुआ दिखेगा। 606 के आसपास हमने आपको हाईलाइट किया था। अब देखिए एफएनओ का स्टॉक 640 के आसपास ये काउंटर दिख रहा है। पर रत्नेश, एक और काउंटर जो कि मुझे लग रहा है कि ब्रेकआउट के लिए तैयार है, आप इस पे एक बार गाइड कीजिए, वो है पिरामल एंटरप्राइज। बड़े समय से तीन सौ, नौ सौ तीस, नौ सौ चालीस से रिजेक्ट होके वापस आ रहा है। आज फिर से एक अटेम्प्ट है, पर क्या इस अटेम्प्ट में सक्सेसफुल होगा या अभी भी आपको लगता है कि अटकलें सामने आ सकती हैं?
काफी टाइम से लोअर लो फॉर्मेशन पे ही चल रहा है, अभी बहुत इसको ऊपर में बहुत ज्यादा सप्लाई है, तो मेरे हिसाब से जो इसमें थोड़ा सा जो ब्रेकआउट आएगा वो ब्रेकआउट की रेंज हो सकती है नौ सौ पैंसठ रुपए से नौ सौ सत्तर रुपए की, वो रेंज अगर निकालेगा उसके बाद में इसमें एक ब्रेकआउट आएगा, जब तक कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन चलेगा, क्योंकि अंडर परफॉर्म कर रहा है इंडेक्स या दूसरे सेक्टर, मतलब इसके सेक्टर के कंपेरिजन में, तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी नौ सौ सत्तर रुपए के ऊपर का वेट करना चाहिए, उसके बाद में फिर इसमें ट्रेड लेना चाहिए, फिर स्टॉप लॉस बनाएंगे हम नौ सौ पचास रुपए का, और फिर जो टारगेट बन सकते हैं वो एक हजार तीस, एक हजार अस्सी ऐसे कुछ बन सकते हैं, थोड़ा सा वेट कर ले नौ सौ सत्तर के ऊपर निकलने।
ठीक है, तो थोड़ा सा इस पे वेट एक बार आ, आपको करना चाहिए पिरामल एंटरप्राइज पर। फाइनेंशियल स्पेस की बात करें तो आज नज़र आपकी ज़रूर गई होगी येस बैंक के शेयर में। अच्छी तेज़ी आज ये काउंटर दिखा रहा है और खबरें भी आई हैं इस पे। क्या कुछ है आज की तेज़ी के ट्रिगर्स, आइए समझते हैं पूजा से। पूजा जुड़ चुकी हैं हमारे साथ ये पूरी जानकारी लेके। पूजा बताइए क्या है येस बैंक की तेज़ी की वजह?
बिल्कुल, येस बैंक में जो तेज़ी आज दिखाई दे रही है उसके पीछे काफ़ी सारी खबरें हैं। पहला तो ये है कि कुछ बड़े बैंकों के हिस्सा लेने की खबर आई है मिडिल ईस्ट और जापान के बड़े बैंकों की, और इसके अलावा मूडीज़ की तरफ से अपग्रेड भी हुआ है और ये कुछ खबर है जिसके चलते हम देख रहे हैं कि येस बैंक में तेज़ी है। हिस्सा बिक्री की खबर की अगर बात करें तो मिडिल ईस्ट और जापान के जो बड़े बैंक हैं वो येस बैंक में करीब पाँच बिलियन डॉलर की हिस्सेदारी खरीद सकते हैं, इस तरह की खबरें निकल कर आ रही है। इसमें अबू धाबी बैंक पीजीएससी इक्यावन परसेंट हिस्से के लिए बोली लगा सकता है। मित्सुबिशी यूएफजी फाइनेंशियल्स और सुमितोमो मित्सुई फाइनेंशियल्स भी इस रेस में दावेदार हैं। हम आपको बता दें कि येस बैंक के शेयर में हाल फिलहाल में शानदार तेज़ी देखने को मिली है। मूडीज़ की रिपोर्ट में कुछ वजह भी बताई हैं जो कि हम आपको आगे बताएंगे। 16% तक की तेज़ी आ चुकी है स्टॉक में और वैल्यूएशंस 9.4 बिलियन डॉलर पहुँच चुके हैं। अभी कुछ दिन पहले ही खबर आई थी कि आर आरबीआई ने हिस्सा बिक्री को मंजूरी दे दी है, लेकिन येस बैंक की तरफ से फिलहाल सफाई आई है कि इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी बेचने के लिए अभी सैद्धांतिक मंजूरी नहीं मिली है। हम आपको बता दें कि इसमें जो बड़े निवेशक हैं उसमें एस बी आई चौबीस परसेंट की हिस्सेदारी है और चौबीस परसेंट की हिस्सेदारी के साथ एस बी आई बड़ा शेयर होल्डर है इसमें। इसके अलावा H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank, Axis bank, L I C, ये कुछ बड़े बैंक हैं जिसमें कि जो कि निवेशित हैं येस बैंक में। अब आज जो मूडीज़ की रिपोर्ट आई है वो भी काफ़ी पॉजिटिव है, अपग्रेड किया है येस बैंक को। Long term foreign currency, local currency rating B A three पर कायम रखी है, आउटलुक को स्टेबल से बढ़ाकर पॉजिटिव कर दिया है। इनका कहना है कि दो से तीन साल में कंपनी के एसेट क्वालिटी में सुधार हुआ, कैपिटलाइजेशन में भी सुधार देखने को मिला, डिपॉजिट बेस्ड लेंडिंग फ्रेंचाइजी में भी सुधार से मुनाफे को एक सहारा मिला। यही नहीं, अगले 12 से 18 महीने में कुल मुनाफे में भी सुधार की उम्मीद जताई है। और इसके अलावा मूडीज़ का ये भी कहना है कि कंपनी के मार्जिन में भी सुधार होगा, क्योंकि अब जो दूसरे सेक्टर्स हैं जैसे कि हाई रिस्क रिटेल, एमएसएमई पर भी अब येस बैंक धीरे धीरे फोकस बढ़ा रहा है, तो उससे भी मार्जिन में आगे सुधार होगा। अगर येस बैंक के शेयर की चाल देखें तो पिछले एक साल में पचपन परसेंट चल चुका है ये स्टॉक, पिछले छः महीने में साढ़े चार परसेंट की तेज़ी और पिछले एक महीने में ही तेरह परसेंट तक की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। अब ये सारी खबरें हैं, देखना होगा कि हिस्सा बिक्री को लेकर क्या कुछ अपडेट आता है येस बैंक की तरफ से, आ, किस तरह के क्लैरिफिकेशन आते हैं। तो ये तो एक खबर थी ही, बड़े इन्वेस्टर्स आ सकते हैं, लेकिन मूडीज़ का एक जो अपग्रेड आया वो एक बड़ा ट्रिगर था आज की तेज़ी में। इस वजह से हम देख रहे हैं कि येस बैंक आज करीब छः से सात परसेंट की अच्छी मजबूती के साथ कारोबार कर रहा है।
ठीक है, तो ये येस बैंक पे मोटा मोटी एक व्यू पॉइंट साढ़े छः सात परसेंट तक की तेज़ी है। शुरुआत में गैप ही चार परसेंट का हुआ था, उसके बाद करीब ढाई परसेंट इसने और जोड़ा है। ठीक है, लेकिन फिर भी आप इसको नोटिस करके रखिएगा, येस बैंक आपके लिए एक इंपॉर्टेंट शेयर हो गया। हमने लगातार कई शेयर आपको नोटिस कराया, मैं फिर से आपको नोटिस कराता हूँ बजट से रिगार्डिंग कुछ कुछ stocks और जिसके अंदर market के अंदर काफ़ी बज़ है। रत्नेश सर, एक शेयर मैंने ढूंढा है, आप उसको ज़रा चेक कीजिए, मेरे को लगता है बढ़िया चलेगा क्योंकि आज उसका ब्रेकआउट हुआ। मेरा चार्ट भी दिखाना स्क्रीन पर, क्योंकि कोई भी चीज़ हमको कोई कोल कल्पित तरीके से नहीं कहनी है, प्रूफ के साथ बोल रहे हैं। रत्नेश सर, शेयर का नाम है Saksoft, S A K S O F T soft. मैंने कल ही इसको नोटिस करवा दिया था कल क्लोजिंग के शो में कि देखिए ये शो में वैसे तो मैं कल पूछना चाहता था, लेकिन मैं आज ही इसके बारे में पता कर लेता हूँ। बढ़िया सा बेस बना हुआ है, आप देख रहे होंगे डबल बॉटम का स्ट्रॉन्ग बेस है, पीछे से वॉल्यूम का बेस है और अच्छे से एवरेजेस का सपोर्ट है। शेयर चला हुआ नहीं है, बढ़िया चल सकता है, जिससे जुड़ी हुई कंपनी है उसमें बजट में अच्छा इम्पैक्ट भी आ सकता है। एक बार जरा आप इस शेयर को देखिए, आपको लगता है मेरा टारगेट तीन सौ छः रुपये का आज का है और फिर उसके बाद नए टारगेट्स भी मिलेंगे, पोस्ट बजट भी मिल सकते हैं वो।
आप देखेंगे सेक्स स्टॉक में बिल्कुल अच्छा एक वॉल्यूम आया था तेरह तारीख को, उसके बाद में कंसोलिडेशन चल रहा है। एक जो सप्लाई भी इसको डीपीजी आ रहा है वो two hundred moving average daily chart पे आ रहा है, वो निकालना इसके लिए थोड़ा सा जरूरी है। वो निकालने के बाद में इसमें फ्रेश ब्रेकआउट आएगा तो जो इसका एवरेज का जो हर्डल आ रहा है वो करीब करीब तीन सौ एक, तीन सौ दो के आसपास में आ रहा है। वो निकालेगा तो बिल्कुल इसमें एक अच्छी तेजी मैं तो कहता हूँ तीन सौ सत्रह रुपए तक भी आ सकती। तो अगर किसी ने थोड़ा सा लिया हो मैं तो थोड़ा तो तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ दो के आसपास थोड़ा मुनाफा वसूली करें, नई तेजी का तीन सौ दो के ऊपर क्लोजिंग का वेट करें तो फिर तीन सौ सत्रह तक ले, लेके जाएंगे, फिर स्टॉप लॉस लगाएंगे हम टू एटी फाइव इसका।
ठीक है, 302 के बाद और तेज़ी इसके अंदर आ सकती है। ऑलमोस्ट ये 300 के दायरे में तो आ ही चुका है शेयर, बाकायदा डेज हाई पे है। मैं फिर से आपसे बोलता हूँ, आप ना अगले 10 दिन के लिए सिर्फ और सिर्फ बजट से जुड़े हुए शेयर्स को ढूंढ लो, ना ढूंढो एचडीएफसी, ना ढूंढो रिलायंस इंडस्ट्रीज। हो गया बॉस उसका काम, मारोगे क्या उनकी जान लोगे क्या एचडीएफसी और रिलायंस इंडस्ट्रीज की? कर तो दिया उन्होंने बाजार को जहां तक लेके आना था। आप सिर्फ और सिर्फ stocks पकड़ो, अच्छे अच्छे शेयर, बजट से जुड़े हुए शेयर्स जहां पे साफ सुथरा प्ले है और अभी मोमेंटम बहुत फास्ट नहीं आया, वो सारे शेयर्स आपके काम आने जा रहे हैं। मेरा इस शेयर पे निजी टारगेट आज का 306 का, ऑलमोस्ट 302 मैं अपनी स्क्रीन पे देख ही रहा हूँ। देखते हैं आगे क्या होता है, और अगर 302 पार हो गया तो सर कह रहे हैं कि इसमें एक बड़ा मोमेंटम भी आ सकता है। आप फिर से सेलेक्टिव stocks पे रहिए ध्यान। मैं 3-4 दिन से आपको पर डे पे ऐसे कुछ ना कुछ शेयर ढूंढ ढूंढ के बताता हूं और प्रूफ भी करके दिखाता हूं, कोई सिर्फ बोल नहीं रहा, मैं प्रूफ भी करके दिखा रहा हूं मैंने क्यों चुना, और सामने रजिस्टर्ड, अ, गेस्ट से पता भी कर रहा हूँ। ठीक जी, इस शेयर पे ध्यान रखिएगा, 302 पार होती और स्पीड पकड़ेगा ये। आगे बढ़े, बजट से जुड़े जो बात हो ही रही है तो बजट से ब्लॉकबस्टर शेयर भी आपके सामने एक रखते हैं, दिखाइए स्क्रीन पर और करते हैं आ, आज के शेयर का पता कौन सा शेयर है। काफ़ी दिनों बाद रजत शर्मा जी से हमारी बातचीत हो रही है। रजत सर नमस्ते, बताइए सर, आ, कौन सा शेयर आपने ढूंढा है बजट के रिगार्डिंग?
गुड मॉर्निंग सर, मैं आपकी एक बात से बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूं दैट अभी इस टाइम पे काफी सारे ऐसे शेयर हैं जो बहुत ओवर वैल्यूड है, जिनको देखना नहीं चाहिए। बट एक शेयर लार्ज कैप स्पेस से जो मैंने कई बार आपके शो पे पहले भी रिकमेंड किया, जिसको मुझे लगता है इस बजट का काफी फायदा मिलने वाला है, वो है आईटीसी। मुझे पता है काफी लोगों को ये शेयर थोड़ा you know boring लगेगा बिकॉज पिछले एक साल में बिल्कुल चला नहीं है, एफएमसीजी स्पेस का ये शेयर है। बट मैं बताता हूँ इसको बजट से क्यों बहुत फायदा मिलने वाला है और इसके पिछले एक साल ना चलने की वजह भी। तो इस कंपनी के चार सेगमेंट हैं और चारों ही सेगमेंट में बहुत पॉजिटिव न्यूज आने वाली है। इंतजार है सिर्फ दो चीजों का।
एक कंपनी ने अभी होटल का डीमर्जर किया है, जिससे पहले इनका जो लार्जेस्ट शेयर होल्डर था BAT, British American Tobacco Company, उन्होंने साढ़े तीन परसेंट हिस्सेदारी बेची थी। अब उनके पास लगभग बीस परसेंट हिस्सेदारी है और होटल के अलग से लिस्ट होने के बाद होटल बिजनेस के वो उसमें क्या करने वाले हैं इस पे थोड़ी क्लैरिटी नहीं है। अगले 100 से 120 दिन में, विच इज तीन से चार महीने में ये होटल बिजनेस अलग से लिस्ट हो जाएगा। तो उनका एक वो वर्टिकल है जो अभी होटल वैसे ही इतने बुलिश हैं और you know अगर आप इंडियन होटल देखें या ई I H देखें जो ओबेरॉय ग्रुप है, सभी के शेयर इतने चले हैं। ऐसे टाइम पे अगर वो लिस्ट होगा तो बहुत एक जबरदस्त वैल्यू अनलॉकिंग होगी और वो बहुत अच्छी कीमत पे ही लिस्ट होगा और उसमें क्लैरिटी आ जाएगी कि बैट लिस्टिंग के बाद क्या करने वाला है। जहां तक बजट का सवाल है, पिछले दो साल से फाइनेंस मिनिस्टर ने टोबैको टैक्स, जहां से इनका 80 परसेंट सत्तर परसेंट के करीब रेवेन्यू आता है, सत्तर से अस्सी के बीच में रेवेन्यू नहीं नेट प्रॉफिट, रेवेन्यू वाइज वो चालीस परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करता है और नेट प्रॉफिट में करीब सत्तर परसेंट तक। तो पिछले दो साल से इलेक्शन के चलते इस साल और उसके पिछले साल भी टोबैको पे कोई टैक्स का इंक्रीज नहीं किया। तो काफी हद तक ये फैक्टर्ड है कि इस बार शायद टोबैको टैक्स में थोड़ी वृद्धि होगी। तो अगर वो हुई तो you know ऐसे शेयर्स हमने देखे हैं जो इवेंट के बाद बहुत चलते हैं और अगर नहीं हुई तो कोई बड़ी बात नहीं कि शेयर बहुत तेज भागेगा। तो जो दूसरा इनका बिजनेस है एफएमसीजी सिगरेट वाला, उसके लिए भी मुझे बहुत ग्रीन शूट्स पॉजिटिव दिखते हैं। और जो नॉन सिगरेट एफएमसीजी है, आई थिंक उसमें भी इस बार फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन के पास काफी एक कुशन है पैसे का, जीएसटी कलेक्शन बहुत अच्छी रही है कि वो रूरल डिमांड को पुश करने की कोशिश करेंगी। वैसे ही लॉबी की तरफ से you know soap, detergent, shampoo, biscuits, इन चीजों पे जीएसटी को लेके क्लैरिटी और थोड़ा ईज करने का, रूरल डिमांड को पुश करने का बहुत दबाव है। तो आई थिंक वहां पे वो थोड़ा अपना पर्स ढीला कर सकती हैं। तो मुझे लगता है वो तीसरा बिजनेस भी उनका अच्छा चलेगा उस बजट में जो भी रिलीफ मिले उसके बाद। और चौथा जो एक है जो इनका एग्री बिजनेस है, जिसकी वजह से पिछले दो क्वार्टर में कंपनी को थोड़ा डेंट आया है, उसका मेन रीजन ये था कि कंपनी को एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस का काफी you know भारत सरकार ने एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगाई थी, पर्टिकुलरली वीट पे, गेहूं पे जिसको कहते हैं। और वो इसलिए कि बहुत you know Russia Ukraine war के बाद जो डिमांड इंडिया पूरी कर रहा था यूक्रेन के वीट की, वो हमारे अपने देश में थोड़ा रिस्ट्रिक्शंस लगाई थी कि बाहर ना भेजे, वो भी काफी हद तक फैक्टर्ड इन है। तो ये पहला क्वार्टर होगा जो you know इस महीने के आखिर में रिलायंस के, सॉरी आईटीसी के रिजल्ट आने वाले हैं, ये पहला क्वार्टर होगा जिसमें वो रिस्ट्रिक्शंस का पूरा इम्पैक्ट पिछले क्वार्टर्स में आ चुका है। तो रिजल्ट भी आने हैं उनतीस या तीस के करीब, मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं पता, विच इज अबाउट बजट के एक हफ्ते बाद। तो आई थिंक ये परफेक्ट एक वो stock है जो ऐसी प्राइस पे पॉइज्ड है, साढ़े तीन परसेंट कंपनी का डिविडेंड है, ये ना भी चले बजट की वजह से तो भी मुझे लगता है अगले छह से आठ महीने में ये stock कोई 20 से 25 परसेंट रिटर्न दे, यहाँ से साढ़े पांच सौ रुपए का हो जाए तो मुझे बिल्कुल ताज्जुब नहीं होगा। तो this is one stock fundamentally long term perspective से आपको अपने पोर्टफोलियो में जरूर इस प्राइस पे ऐड करना चाहिए और मेरी काफी उम्मीदें हैं कि बजट के बाद ये stock काफी तेज भागेगा।
ठीक है रजत जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए और ये बढ़िया ब्लॉकबस्टर शेयर बताने के लिए। फंडामेंटली ही नहीं, ये टेक्निकली भी इसने ब्रेकआउट दिया था हाल में और ये साढ़े चार सौ रुपये के ऊपर ये शेयर निकला है। आपको याद होगा कि फरवरी में चार सौ रुपये के आसपास या फिर चार सौ रुपये के नीचे भी डिप किया था एक बार के लिए, लेकिन वहां से बढ़िया फिर से चाल दिखाई। साढ़े पाँच सौ रुपये का लक्ष्य सौ रुपये ऊपर का, और वैल्यूएशन के लिहाज से भी ये सस्ता है। हम एक्सपर्ट से बार बार पूछ रहे हैं कि आईटीसी में क्या करना है, क्या करना है, तो ये आपके लिए रणनीति निकल के आ रही है। बजट के लिए भी एक ब्लॉकबस्टर शेयर, एक साल में संभावित जो तेजी है वो होगा यहाँ से 25 परसेंट का साढ़े पाँच सौ रुपये का टारगेट। बाजार पर एक जरा नजर डालते हैं, Nifty Bank थोड़ी थोड़ी सी रिकवरी दिखाकर अब ये हरे निशान में है, अड़सठ अंकों पर Nifty Bank आपको दिखेगा। Nifty की बात करें, आ, सुस्त कारोबार चौबीस तीन सौ पचास के आसपास, चौबीस चार सौ के ऊपर हमने देखा था, वहां से पचास अंक अभी भी नीचे हैं। तो ये है बाजार की हाल। लेकिन जरा।